हाँ जी बच्चा, वेरी वेरी गुड मॉर्निंग। अब आप सारे बच्चे ना अपनी पहले एक छोटी सी हेडिंग लिखो और बेटा थोड़ा सा कॉपी अपने पास रखना, because, uh, we'll be starting with the new accounting standard. और इस अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की कैटेगरी है, these are called as liabilities based accounting standards. इनको बच्चा हम बोलते हैं लायबिलिटीज बेस्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स। मैं थोड़ा सा आपको पहले ना इसको कैटेगराइज करूंगा कि ये लायबिलिटीज बेस्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स क्या होते हैं। देखो अभी तक हम लोगों ने जितने भी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इसके पहले हम कर रहे थे, जैसे सपोज ए एस टेन हम कर रहे थे, हम ए एस छब्बीस कर रहे थे, ठीक है, हमने ए एस अट्ठाईस करा, that was all related to assets. अगर आप याद करोगे बेटा, that was all related to assets. जैसे हमने पीपीई के बारे में करा, हमने इंटैंजिबल एसेट के बारे में करा, मतलब वो एसेट बेस्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड थे। वो सारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स आपको ना बेसिक, बेसिकली क्या करते थे, वो एसेट की इंफॉर्मेशन देते हैं। बट ये जो आपके पास है लायबिलिटी बेस्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स, ये आपको बताएगा जो आपने पैसा लोगों को देना है, ठीक है, जो आपने पैसा लोगों को देना है। लायबिलिटी बेस्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स के अंदर बच्चे याद रखना भाई, दो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आएंगे, एक आएगा ए एस पंद्रह और एक आता है ए एस ट्वेंटी नाइन। इसमें से बच्चा हम लोग क्या करने जा रहे हैं, हम लोग आज ना ए एस पंद्रह पे फोकस करेंगे, ठीक है भाई साहब। हम लोग क्या करेंगे भाई, हम लोग ए एस पंद्रह पे फोकस करेंगे। ए एस पंद्रह जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, ये बेसिकली अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है एम्प्लॉय बेनिफिट्स। और मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूं, this is a newly added accounting standard. Newly added का मतलब हो गया भाई ये पिछले इंटर के सिलेबस में नहीं था, it is added newly. Moreover आप मान सकते हो कि इसकी वेटेज चार से पांच नंबर की होगी, राइट। ये कोई बहुत बड़ा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड नहीं है, ये छोटा सा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है और इसकी वेटेज अप्रोक्सीमेटली चार से पांच नंबर की आपके पास एग्जाम्स में होगी। अब आपको थोड़ा सा पहले बताता हूं कि ये एम्प्लॉय बेनिफिट की कहानी क्या है। व्हाट इज एम्प्लॉय बेनिफिट, ये बेसिकली अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है क्या और इसमें क्या-क्या हमारे पास सारा कंटेक्स्ट है। अब आप ध्यान से मेरी बात को समझना बच्चों। सपोज कर लीजिए, जैसे मान लीजिए एक कंपनी है, ठीक है, कंपनी आप कह लीजिए एम्प्लॉयर है।
एम्प्लॉयर, ठीक है। लेट्स से कह लीजिए भाई कि हमारे पास एक एम्प्लॉयर आ गया, मान लो दोस्त ये हमारे हाथी भैया जो हैं ये हमारे एम्प्लॉयर हैं, लेट्स से, ठीक है। तो मिस्टर हाथी इज एक्चुअली एन एम्प्लॉयर। अब ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कहता है, कहता है यार देख कोई भी बंदा जब वहां पर काम करता है या काम करता है तो वो काम अपने एम्प्लॉय से भी करवाता है, राइट। अब अगर सपोज कर लीजिए इनका एक एम्प्लॉय ये है और मान लो इनका एक एम्प्लॉय ये भी है। अब फॉर एग्जाम्पल बच्चा ये जो दो हैं, मान लीजिए हम इसको कह सकते हैं मंकी वन एंड मंकी टू, ये भाई इनके एम्प्लॉयर हैं, राइट। सो बच्चा ये, सॉरी ये कौन हो गए इनके एम्प्लॉय, एम्प्लॉयर बोल रहा हूं, sorry, this is called as employee. अब भाई आप मुझे बताइए, बेसिकली ये जो हाथी भैया हैं ये इनको इंस्ट्रक्शंस देंगे कि भाई आप एक काम करो, आप मेरे बिहाफ पे ये सारे काम करो और मैं आपको वहां पर उसके बदले क्या दूंगा, सैलरी, राइट। मैं आपको उसके बदले क्या दूंगा, सैलरी। अब होता क्या है, सैलरी एक तरीके का बेनिफिट होता है जो एक एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को देता है, बट बेनिफिट की डेफिनेशन यहां पर बहुत ज्यादा लंबी है। बेनिफिट सिर्फ सैलरी तक सीमित नहीं है। मान लीजिए भाई इनकी सपोज कर लो एक वाइफ है और इनके मान लो दो बच्चे हैं, चाइल्ड वन एंड चाइल्ड टू, ठीक है, बात को समझना बेटा। अब वो कहते हैं यार मैं सैलरी के अलावा ना मैं आपको कुछ और एक्स्ट्रा बेनिफिट दूंगा। सपोज कर लीजिए आपके बच्चों की जो एजुकेशन है मैं उसको सारा का सारा प्रोवाइड करूंगा। हाथी भैया बोलते हैं भैया आपके बच्चों की एजुकेशन भी प्रोवाइड करूंगा, तो क्या ये एम्प्लॉय बेनिफिट है? हाँ जी, ये भी एम्प्लॉय का बेनिफिट है। सो, मेरा कहने का मतलब ये होता है कि हम लोग Employee Benefit जो टर्म है ना, नॉर्मली उसमें क्या सोच के चलते हैं, Employee Benefit का मतलब होता है salary. It is not only salary, salary के अलावा आप लोगों ने बेटा इनकम टैक्स में चैप्टर पढ़ा होगा इनकम फ्रॉम सैलरीज, उसमें आप एक टर्म पढ़ते हो बेटा परक्विजिट्स, सुना आप लोगों ने कभी? परक्विजिट्स को भाई साहब हम लोग क्या भाई पर्क्स भी बोलते हैं। तो जो परक्विजिट्स होते हैं वो भी एक तरह से Employee Benefit के अंदर कैटेगरी में आते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपने सुना होगा कि एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय के लिए एक प्रोविडेंट फंड क्रिएट करता है, पीएफ क्रिएट करता है, तो ये भी एक तरह का Employee Benefit है। आप लोगों ने बेटा टैक्स में टर्म सुनी होगी ग्रेचुटी, What is gratuity? Gratuity is basically an ex gratia payment given out of grace by employer to employee. होता क्या भैया, एम्प्लॉय की सर्विसेज से खुश होकर उसको हम ग्रेचुटी पे करते होते हैं। तो ग्रेचुटी भी एक तरीके का क्या है, ग्रेचुटी भी क्या है, एम्प्लॉय बेनिफिट। सो मेरा कहने का मतलब ये जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है ना, ये एम्प्लॉयर जो भी बेनिफिट्स, सैलरी, परक्विजिट्स जो भी उसको प्रोवाइड करता है, ये हर चीज इंक्लूड करता है। अब एएस पंद्रह बेसिकली बना क्यों? एएस पंद्रह सिर्फ इसी पर्पस के लिए बना है कि जो एम्प्लॉयर होता है, देखो एएस पंद्रह का मोटिव क्या है, एएस पंद्रह का मोटिव क्या है, पहले बात को समझना। एएस पंद्रह का मोटिव है कि जो एम्प्लॉयर होता है वो कोई भी बेनिफिट प्रोवाइड करता है एम्प्लॉय को, ठीक है, बेनिफिट टू एम्प्लॉय, याद रखना उस बेनिफिट की अकाउंटिंग करनी है, उस बेनिफिट को कैसे किताबों में रिकॉर्ड करना है, उस बेनिफिट का ट्रीटमेंट क्या करना है। बेनिफिट एक बहुत वाइड टर्म डेफिनेशन है यहां पर, तो उस बेनिफिट को मैंने कैसे किताबों में रिकॉर्ड करना है, उस बेनिफिट का ट्रीटमेंट कैसे करना है, बच्चा यही एएस पंद्रह का रूल रहता है, ठीक है। सो सपोज कर लो कि आप एक Chartered Accountant हो, अब आपका काम क्या होगा, आपका एएस पंद्रह में क्या रोल होता है, आप यहां पर पूरी की पूरी उनको अकाउंटिंग करके देते हो कि भाई एएस पंद्रह के अकॉर्डिंगली एम्प्लॉय के बेनिफिट्स को हम किताबों में कैसे प्रेजेंट करते हैं, तभी इस एएस का नाम है एम्प्लॉय बेनिफिट एएस। अब इसको लायबिलिटी स्टैंडर्ड्स क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये बेनिफिट हमने देने होते हैं, हम एम्प्लॉयर हैं, राइट। जैसे फॉर एग्जांपल अब यहां पर हाथी भैया है, हाथी भैया कौन है बेटा? एम्प्लॉयर, उसके एम्प्लॉइज हैं मान लो। अब उन्होंने उसको बेनिफिट देना है, तो बेनिफिट देना है तो एम्प्लॉयर बेसिकली क्या करता है, आपको आपने सुना होगा कई बार कि एक एम्प्लॉय को बेनिफिट देने के लिए कई बार प्रोविजंस बना लेता है। क्या बना लेता है? प्रोविजंस। तो वो जो प्रोविजंस बनाता है उसके लिए हम लोग कहते हैं कि भैया प्रोविजन फॉर एम्प्लॉय बेनिफिट्स। आपने टर्म सुनी है provision for employee benefits, that means जो हमने एम्प्लॉय को बेनिफिट्स देने हैं हम उसके ऊपर प्रोविजंस बनाते हैं। हाँ जी, तो ये बेसिकली अकाउंटिंग स्टैंडर्ड क्या है सारे बच्चों को समझ में आया है, राइट। तो ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बेसिकली इसी पार्ट को लेके चलेगा कि एक एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को क्या बेनिफिट देता है। बेनिफिट के अंदर सिर्फ सैलरी नहीं आता, उसके अलावा कोई एक्स्ट्रा बेनिफिट जो एम्प्लॉय के फैमिली मेंबर्स को दिया जा रहा है या एम्प्लॉय को दिया जा रहा है, वो सब चीजें यहां पर इंक्लूड की जाती है।
हाँ जी, तो भैया ए एस पंद्रह का सारांश क्या है? चलिए बेटा, अब ये आप लोगों के पास एक चार्ट की प्रस्तुति है और हम लोगों ने क्या करना है भाई, इस समरी चार्ट को कॉपी में नोट करना है। ठीक है सर, समरी चार्ट जो है आप तो कह रहे थे आपको आप प्रोवाइड कर दोगे, नहीं बच्चा ये वाला नोट करना है क्योंकि इसके मैंने नोट्स भी साथ में बना दिए। मैंने क्या करा आप लोगों के लिए, ये summary chart plus summary notes है, अंडरस्टूड। ये बेसिकली क्या कर दिया बच्चा आपके लिए, summary chart plus summary notes. तो आप लोग ऊपर हेडिंग लिखेंगे, हेडिंग क्या लिखेंगे भाई, ए एस पंद्रह Employee Benefits, फटाफट से लिखिए ए एस पंद्रह Employee Benefits। अब ये एम्प्लॉय बेनिफिट बेसिकली क्या है, सबसे पहले आपने लिखना है इसका इंट्रोडक्शन, इस अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की इंट्रोडक्शन। तो ये बेसिकली आपके पास क्या चीज है, हाँ जी, सबसे पहले बच्चा इंट्रोडक्शन में स्टार्ट करेंगे। The accounting standard पंद्रह employee benefit generally deals, the accounting standard पंद्रह employee benefit generally deals with all forms of employee benefits, with all forms of employee benefits. देखो अब यहां पर एक वर्ड आया है, अगर आप साथ-साथ लिखते जाओगे with all forms of employee benefits, मतलब यहां पर एम्प्लॉय बेनिफिट्स एक बहुत ही वाइड टर्म है। ठीक है, मैं तुम लोग को अभी आगे चल के बताऊंगा कौन-कौन से बेनिफिट्स होते हैं। तो बोलता है भैया with all forms of employee benefits, मतलब एम्प्लॉय बेनिफिट सब तरह के, जो भी आप एम्प्लॉय को बेनिफिट दे रहे हो सब तरह के इस एएस में इंक्लूड किए जाते हैं। ठीक है, तो तुमने ऊपर भी लिखने हेडिंग वन इंट्रोडक्शन, उसके बाद एएस पंद्रह with all form of employee benefits, all forms of consideration given by an enterprise, all forms of consideration given by an enterprise। कहने का मतलब ये हो गया भैया कंसिडरेशन जितनी भी एक एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को देता है। सिंपल सी भाषा में अगर हम बात करेंगे, एक एम्प्लॉयर जो भी कंसिडरेशन अपने एम्प्लॉय को देता है, ठीक है, कंसिडरेशन आपको पता है समथिंग इन रिटर्न, राइट, जो पैसा हम उसको दे रहे हैं। So all forms of consideration. अच्छा ये जो वर्ड आता है ना ऑल फॉर्म्स, ऑल फॉर्म्स का मतलब होता है कंसिडरेशन गिवन इन कैश और in kind. Is this clear? तो सारे बच्चे याद रखना ये जो वर्ड आएगा ऑल फॉर्म्स, आप चाहो तो ब्रैकेट में लिख सकते हो कैश और काइंड। तो consideration can be in the form of cash, consideration can be in the form of kind. ये सारे बच्चे याद रखना बेटा, consideration can be in the form of cash, consideration can be in the form of kind. तो बच्चे बेटा इस चीज को दिमाग में रखेंगे कि हमारे पास जब एक एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को किसी भी तरीके का एम्प्लॉय बेनिफिट देता है और वो कैश या काइंड में हो सकता है in exchange for services rendered by employee, इन एक फुल स्टॉप देना उसके बाद in exchange for services rendered by employee. तो कहने का मतलब याद रखिएगा, जो भी सर्विसेज एम्प्लॉय आपको देगा उसके बदले आप अपने एम्प्लॉय को कोई भी कंसिडरेशन पे करते हो, अच्छे से मेरी बात सुन लेना, कोई भी कंसिडरेशन पे करते हो और वो कंसिडरेशन आपकी कैश या काइंड किसी भी फॉर्म में हो सकती है, वो हमारा एएस पंद्रह कवर करता है। Is this clear everyone? ठीक है, आगे the objective of this standard is to prescribe the accounting treatment and disclosure for employee benefits in the books of employer. तो आप देखोगे जितना मैं मार्क कर रहा हूं मैं उतना ही पहले एक्सप्लेन करूंगा। इस अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का ऑब्जेक्टिव क्या है। इनका ऑब्जेक्टिव है भाई कि एम्प्लॉयर की किताबों में Employee Benefits का क्या आपका अकाउंटिंग ट्रीटमेंट होगा। ठीक है, सिंपल सी भाषा में अगर हम आपसे बात करें कि अकाउंटिंग ट्रीटमेंट क्या होगा एम्प्लॉयर की बुक्स में, जैसे मैंने आपको भी थोड़ी देर पहले एग्जांपल दिया, भैया हाथी भैया अपनी किताबों में एम्प्लॉय बेनिफिट को कैसे रिकॉर्ड करेंगे, यही इस एएस पंद्रह का बेसिक मोटिव होगा। Is this clear everyone? ठीक है, सो यहां पर बच्चा अगर आप इसमें नोटिस करते हो एएस पंद्रह आपको यहां पर क्या बताने की कोशिश कर रहा है कि हम लोग अपने किताबों में अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को कैसे रिकॉर्ड करेंगे, एम्प्लॉय बेनिफिट को कैसे रिकॉर्ड करेंगे। अच्छा, यहां लिखा है except employee share based payments. Sir ये जो except employee share based payments का वर्ड है इसको प्लीज अच्छे से मार्क कर लीजिएगा कि एम्प्लॉय शेयर बेस्ड पेमेंट्स क्या होता है। देखिए फॉर एग्जांपल अगर सपोज आपने सुना होगा स्कीम होती है ईसॉप, ईसॉप सुना आप लोगों ने? कई बार हम क्या करते हैं, एम्प्लॉय को उसकी सर्विसेज की एप्रिसिएशन के लिए हम उसको स्वेट इक्विटी शेयर्स देते हैं। स्वेट इक्विटी शेयर्स पता आप लोग को? जैसे फॉर एग्जांपल सपोज कर लीजिए हम एम्प्लॉय को बोलते हैं भैया कि जो शेयर है हमारा उसकी नॉर्मल प्राइस सौ रुपया है, हम आपको अस्सी रुपए में देंगे। क्यों? बिकॉज हम आपकी सर्विसेज से बहुत खुश हैं। याद रखना सिर्फ जो ईसॉप होता है वो एएस पंद्रह कवर नहीं करता, बाकी दिए जाने वाले सारे बेनिफिट्स चाहे वो कैश में हो या काइंड में हो वो एएस पंद्रह कवर करता है। मैं दोबारा से बोलता हूं, एम्प्लॉयर जितने भी बेनिफिट एम्प्लॉय को देगा वो सारे के सारे कवर होंगे, सिर्फ आपका ESOP that is employee share based payments is not covered under AS पंद्रह। Is this clear everyone? ठीक है, it does not deal with the, it does not deal with the Accounting and reporting by employee benefits plans. बेटा इसको जरा ध्यान से लिखना है, it does not deal with the accounting and reporting by employee benefit plans. कहने का मतलब ये हो गया कि भाई ये जो एएस है ये एम्प्लॉयर के पॉइंट ऑफ व्यू से बनता है, ये एम्प्लॉय के प्लान्स या एम्प्लॉय के बेनिफिट के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं बनता। ये क्या बेसिकली बनता है, एम्प्लॉयर ने अपने एम्प्लॉय को क्या बेनिफिट दिया है, ये उसका पॉइंट ऑफ व्यू लेके चलते हैं। सो सिंपल सी भाषा में भाई साहब, इंट्रोडक्शन में अगर आपसे बात करूं तो एएस पंद्रह क्या है, अच्छे से मेरी बात को सुन लेना, लास्ट टाइम बोल रहा हूं। एएस पंद्रह क्या होता है, like I gave you an example कि भैया एक एम्प्लॉयर है, एम्प्लॉय को अगर वो देता है किसी भी तरीके का बेनिफिट, चाहे वो बेनिफिट कैश में हो चाहे वो बेनिफिट काइंड में हो, याद रखना all benefits whether in cash और in kind is covered under AS पंद्रह। एएस पंद्रह का मोटिव क्या होता है? एएस पंद्रह का मोटिव होता है कि आप एम्प्लॉयर हो, आपकी किताबों में एम्प्लॉय को जो हम बेनिफिट दे रहे हैं उसका अकाउंटिंग ट्रीटमेंट क्या होगा। इसमें हम एम्प्लॉय को दिए जाने वाले सारे बेनिफिट इंक्लूड करते हैं, सिर्फ ईसॉप का बेनिफिट इंक्लूड नहीं करते। Is this clear everyone? Everybody is clear what is AS पंद्रह? ठीक है, सो ये बंदा अपने, अपने दिमाग में बेटा इसको परमानेंटली स्टोर कर लेना कि एएस पंद्रह होता क्या है। नेक्स्ट अब आता है भाई सेकंड पॉइंट आता है इसके फैक्टर्स। सेकंड पॉइंट क्या है भाई, इसके फैक्टर्स। अब देखो ये जो फैक्टर्स है ना भाई, याद रखिएगा ये बेसिकली क्या है। देखिए ये जो स्टैंडर्ड है, सबसे पहली बात ये क्या आपको बताता है, ये स्टैंडर्ड के बेसिकली चार फैक्टर्स होते हैं। सबसे पहले दिमाग में रखना, ये स्टैंडर्ड को समझने के लिए हम लोगों को चार फैक्टर्स पे फोकस करना है, right. We have to understand and focus on four factors. अब समझिए, the standard addresses only the accounting of employee benefits by employers. तो बोलता है आपको, देखो ये स्टैंडर्ड सिर्फ आपको क्या बताता है कि चार चीजें बड़ी क्लियर करता है। ये स्टैंडर्ड के अंदर क्या-क्या चीजें आती हैं, ये स्टैंडर्ड आपको बताएगा भैया only accounting which is done by employer for employee benefits. ठीक है, अब ये चार चीजें बहुत ज्यादा क्लियर करेगा। ये स्टैंडर्ड क्या-क्या चार चीजें क्लियर करेगा। नंबर वन, सबसे पहला, the standard is applicable to benefits provided to all types of employees. भैया याद रखना ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ये क्या इंपॉर्टेंट फैक्टर है, वो कहता है भैया ये स्टैंडर्ड एप्लीकेबल है हर एक तरह के एम्प्लॉय के लिए, चाहे तुम फुल टाइम एम्प्लॉय हो, चाहे तुम पार्ट टाइम एम्प्लॉय हो, चाहे तुम कैजुअल स्टाफ हो। सो बच्चा याद रखना, अगर मैं अपने एम्प्लॉय को, चाहे वो फुल टाइम एम्प्लॉय है चाहे वो पार्ट टाइम एम्प्लॉय है, तब भी एएस पंद्रह कवर करता है, चाहे वो कैजुअल स्टाफ है। आप लोगों को समझ में आता है कैजुअल स्टाफ क्या होता है?
जैसे मान लो भैया सीजन में वर्कर को रख लिया, बाद में ऑफ सीजन में निकाल दिया, होता है ना। जैसे सपोज कर लो फॉर एग्जांपल ब्लैंकेट इंडस्ट्री। अब ब्लैंकेट इंडस्ट्री क्या करती है भैया, जब उनको अपना सीजन होता है, आपको शायद मालूम होगा ब्लैंकेट समर में मैन्युफैक्चर होते हैं, विंटर में बिकते हैं, मालूम है आप लोग ये बात? समर में मैन्युफैक्चर होते हैं, तो समर में भैया जब मैन्युफैक्चर होते हैं उस टाइम उनको बंदे ज्यादा चाहिए होते हैं, तो स्टाफ को रख लेते हैं, लेबर रख लेते हैं, ठीक है। अब विंटर में जब सेलिंग की बात आती है तो लेबर को थोड़ा निकाल देते हैं, बोलते हैं कैजुअल स्टाफ है, टेम्पररी स्टाफ जिसको बोलते हैं। तो याद रखना एएस पंद्रह के दिमाग में अपने परमानेंटली स्टोर कर लो कि एएस पंद्रह सिर्फ और सिर्फ फुल टाइम नहीं, फुल टाइम के साथ साथ कोई पार्ट टाइम एम्प्लॉइज या कैजुअल स्टाफ जो होता है उसको भी इंक्लूड करता है, ठीक है। दूसरी बात मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, employee benefit can be paid in cash और इन काइंड। एक सिंपल सा एग्जांपल है, तुम लोग बेटा इनकम फ्रॉम सैलरीज करते, तुम लोगों ने हाउस रेंट एकोमोडेशन का पॉइंट करा हुआ है? हाउस रेंट एकोमोडेशन सुना हुआ तुम लोगों ने? What is house rent accommodation? कि भैया एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को कहता है भैया तेरे को रहने के लिए घर भी मैं देता हूं। कार का था ना, कार का भी इसमें परक्विजिट होता है, गाड़ी परक्विजिट होती है। तुमने सुना होगा बेटा अगर सैलरी का चैप्टर करा होगा टैक्स में तो गाड़ी क्या होती है, परक्विजिट होती है, तो गाड़ी दे रहा है बेटा वो भी क्या है, काइंड में है। तो याद रखो इस तरह के सारे बेनिफिट्स यहां पर इंक्लूड किए जाते हैं, ठीक है। अच्छा, अब एक चीज और, employee benefit includes benefits provided to employees and their dependents. कहने का मतलब यह हो गया कि जो उनकी वाइफ है, जो उनके बच्चे हैं, उनके माता पिता या उनके फैमिली के किसी मेंबर्स को, याद रखिएगा जो उन पे डिपेंडेंट हैं, इस एम्प्लॉय पे डिपेंडेंट हैं, अगर उनको हम किसी भी तरीके का बेनिफिट दे रहे हैं, जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं कहता हूं कि भैया मैं ना तुम्हारे पेरेंट्स के मेडिकल ट्रीटमेंट के बिल्स भी देने को तैयार हूं। हाथी भैया कहते हैं मंकी टू को, जैसे फॉर एग्जाम्पल भैया ये रहे हमारे हाथी भैया, ये मंकी टू को बोलते हैं भैया तेरे पेरेंट्स के जो मेडिकल बिल्स हैं, मंकी टू उसका एम्प्लॉय है, ठीक है, तो याद रखना बच्चा जो तेरे पेरेंट्स के मेडिकल बिल्स है मैं तेरे को देने को तैयार हूं। तो ये भी क्या है एक तरीके का, ये भी एक तरीके का एम्प्लॉय बेनिफिट है, ठीक है। और payments can be made directly to employees, याद रखना, और टू द डिपेंडेंट और टू एनी अदर पार्टी, और टू एनी अदर पार्टी, ये लिख लीजिएगा भाई। सो बच्चा याद रखना पेमेंट जो है मैं आपके सपोज कर लो एनी अदर पार्टी मतलब क्या, जैसे मान लो भैया आपके इंश्योरेंस का प्रीमियम मैं जमा करा रहा हूं। अब इंश्योरेंस कौन है, थर्ड पार्टी है। बात समझ में आ रही है? जैसे फॉर एग्जाम्पल क्या बेनिफिट क्या होता है कि फॉर एग्जाम्पल भैया हाथी भैया बोलते हैं मंकी टू को कि भाई तू चिंता मत कर, तेरे इंश्योरेंस का प्रीमियम मैं जमा करा देता हूं।
आपको पता है ये भी एक तरह का परक्विजिट होता है, इंश्योरेंस एम्प्लॉय का, बट जमा कौन करा रहा है? एम्प्लॉयर। तो बेटा ये किसी थर्ड पार्टी को एम्प्लॉयर पे कर रहा है, थर्ड पार्टी कौन हो गई? Insurance company. Are you understanding? Third party कौन हो गई? Insurance company. तो याद रखिएगा, मैं यहां पर पेमेंट चाहे तो एम्प्लॉय को कर सकता हूं, चाहे मैं पेमेंट वहां पर किसी और डिपेंडेंट को कर सकता हूं, मतलब उसके लीगल हायर को या उसके बच्चों को या उसकी वाइफ को, या मान लीजिए मैं वहां पर पेमेंट किसी भी दूसरी पार्टी को कर सकता हूं। तो बच्चे याद रखना, आखिरी बार बोल रहा हूं, चार फैक्टर्स होते हैं जो आपको इस एएस के अंदर क्लियर करने हैं। सबसे पहला, ये स्टैंडर्ड एप्लीकेबल है सारे के सारे एम्प्लॉइज के लिए, चाहे भैया तुम्हारा एम्प्लॉय फुल टाइम है या पार्ट टाइम है या कैजुअल है। दूसरा पार्ट, आपका जो पेमेंट होता है वो कैश या काइंड किसी भी फॉर्म में हो सकता है। तीसरा पार्ट, जो एम्प्लॉय बेनिफिट होता है वो हमेशा दिया जाता है, एम्प्लॉय को भी दिया जा सकता है या उनके ऊपर जो डिपेंडेंट रिलेटिव्स हैं उनके स्पाउस, बच्चे वगैरह वगैरह, उनको भी दिया जा सकता है। और जो पेमेंट होती है वो डायरेक्टली एम्प्लॉयज को की जा सकती है या उनकी किसी भी थर्ड पार्टी को या उनके डिपेंडेंट लीगल हायर को भी की जा सकती है। इज दिस क्लियर एवरीवन? ठीक है, तो बच्चा ये हमारे चार मेन फैक्टर्स हैं। अब इसमें एक टर्म आती है जो कि बहुत सिंपल सी बात आती है जो मैं आपको समझाऊंगा। इसमें टाइप्स ऑफ बेनिफिट क्या होते हैं, देखिए मैंने ना इसके लिए एक छोटा सा फ्लो चार्ट दिया आपको। सपोज कर लो भाई, मान लो बेटा ये एम्प्लॉयर है और ये भाई साहब एम्प्लॉय है, ठीक है। अभी समझना भाई, दो मिनट सुन लो तो उसके बाद तुम्हें नोट करवा देता हूं। दो मिनट बेटा एग्जाम्पल के साथ सुनना, हर एक टर्म को एक्सप्लेन करने जा रहा हूं। अभी मान लीजिए भाई साहब ये टाइप्स मतलब क्या, अब देखो बहुत अलग-अलग प्रकार के एम्प्लॉय बेनिफिट दिए जाते हैं, बहुत डिफरेंट टाइप के दिए जाते हैं। हम ऐसे लेते हैं फॉर एग्जांपल ICM एक एम्प्लॉयर है भैया, और ये भाई साहब जो चिंपू सा खड़ा है यहां पर, ये अपना एम्प्लॉय है, ठीक है, याद रखिएगा। अब वो क्या है, एम्प्लॉय। अच्छा, अब मुझे एक बात बताइए, बेनिफिट बहुत अलग-अलग प्रकार के होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल एक होता है शॉर्ट टर्म। अब शॉर्ट टर्म क्या होता है, ध्यान से मेरी बात को सुनेगा। शॉर्ट टर्म के अंदर फॉर एग्जांपल आ सकता है सैलरी वेजेस, ठीक है। सिंपल सी बात करूंगा मैं आपसे, डेफिनेशन आपको बताऊंगा। 12 महीने से कम, 12 महीने या उससे कम दिए जाने वाला बेनिफिट कौन सा होता है, शॉर्ट टर्म। सबसे पहले समझ लेना, उसका एग्जाम्पल दे रहा हूं। तो आपको जो एम्प्लॉय बेनिफिट दूंगा, आप जब इसको नोट करेंगे आप इसको लिख सकते हो, this is types of employee benefits. हम लोग एम्प्लॉय बेनिफिट कितने प्रकार के देते हैं, ठीक है। सपोज कर लो भाई शॉर्ट टर्म दे सकता हूं मैं आपको, फॉर एग्जांपल आपको सैलरी वेजेस, सैलरी वेजेस तो हर महीने मिलती है आपको, ठीक है। मान लीजिए बेटा आपको सोशल सिक्योरिटी कंट्रीब्यूशन, सर ये क्या चीज होती है social security contribution, anyone can explain me बेटा, what is social security contribution?
एनीवन कोई एग्जाम्पल दे सकता है भैया सोशल सिक्योरिटी कंट्रीब्यूशन क्या होता है? तो यार बड़ी सिंपल सी बात है, एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को बोलता है कि भाई तू एक काम कर, तू ना चिंता मत कर, तेरे जो प्रोविडेंट फंड है उसका पैसा मैं जमा करा रहा हूं, वो मेरा सामाजिक कर्तव्य है कि तू जब रिटायर होगा तो मैं तुझे लाइक वहां पर ये एक पर्टिकुलर फंड जमा कराऊंगा, बट उस फंड का पैसा तू जब मर्जी पहले भी ले सकता है, मतलब जब मर्जी तू ले सकता है उस फंड का पैसा। या मान लो बोलता भैया कि मैं वहां पर कोई ऐसा तेरे लिए फंड करा रहा हूं, फॉर एग्जाम्पल तेरे एक्सीडेंट को, एक्सीडेंट के लिए कोई कंपनसेशन फंड, तो भैया याद रखिएगा ये क्या होता है, कहते हैं सामाजिक कर्तव्य। अब नाम को समझिए, सोशल सिक्योरिटी, सामाजिक कर्तव्य, राइट। तो याद रखना ऐसे जो कंट्रीब्यूशन होते हैं ये भी आपका बेनिफिट के अंदर आते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं कहता हूं एनुअल लीव विद वेजेस, मतलब भैया इसमें सिंपल सी बात है, एनुअल पेड लीव्स मतलब तुम साल की तीस छुट्टियां करो तुम्हारे पैसे नहीं कटेंगे, तुम साल की चालीस छुट्टियां करो तुम्हारे पैसे नहीं कटेंगे। बात समझ में आ रही है? तो ये सारे बेसिकली कौन से भैया, शॉर्ट टर्म एम्प्लॉय बेनिफिट्स। या मान लो तुम्हें कोई मेडिकल फैसिलिटी दे दी, या तुम्हें सपोज कर लो हाउसिंग दे दी, तुम्हें गाड़ी दे दी, ये सब क्या होते हैं हमारे पास जनरली शॉर्ट टर्म बेनिफिट्स। अच्छा आपको इन सारे बेनिफिट्स का एक फंडा बताता हूं, तुम जब तक नौकरी कर रहे हो तब तक तुम्हें मिलेंगे, नौकरी छोड़ दोगे फिर नहीं मिलते होते। आर यू अंडरस्टैंडिंग? ठीक है। लॉन्ग टर्म बेनिफिट्स क्या होता है? Long term benefits, long term benefit में एक टर्म आती है sabbatical leave. Sabbatical leave, anyone, what is sabbatical leave? नहीं? फॉर एग्जाम्पल सपोज कर लीजिए भैया ICM एक एम्प्लॉयर है, चिंटू ये वाला एम्प्लॉय है, मान लो इस चिंटू को साथ साथ गाना गाने का बहुत शौक है। ICM बोलता है तू एक काम कर बेटा, जा तू, इसको एम्प्लॉयर लिख लेते हैं। ICM बोलता है भैया तू एक काम कर, तू जा, टेंशन मत ले, तू साथ साथ ना तेरे को मैं वहां पर छुट्टियां देता हूं, जा अपने गाने का शौक पूरा कर, जा तू संगीत सीख जाकर। ये क्या भैया, सबैटिकल लीव। बात समझ में आ गई? तो जब मन करा छुट्टी करके आ करना शुरू कर दिया, बेटा सारे बच्चे समझ गए, उसको बोलते हैं सबैटिकल लीव। एवरीबॉडी is clear? ठीक है। फिर होता है लॉन्ग सर्विस अवार्ड्स, कहने का मतलब तूने बहुत साल मेरी सेवा करी है, पच्चीस छब्बीस साल हो गए भैया तेरे को सेवा करते हुए, चल अब मैं तुझे अवार्ड दूंगा। बहुत समझ में आ गई। लॉन्ग टर्म डिसेबिलिटी बेनिफिट, भाई साहब अगर सपोज कर लीजिए, मान लीजिए भाई इसका कोई हाथ या पैर टूट जाए फॉर एग्जाम्पल, तो भैया ये क्या हो गया, डिसेबल, फिर भी ये काम कर रहा है। मान लो भैया मेरा पैर टूट गया, मैं खड़ा होकर फिर भी एक टांग पे ऐसे ऐसे करके पड़ा रहा हूं, मेरे को फिर भी ICM क्या दे रहा है, डिसेबल बेनिफिट। कहता है कोई बात नहीं, तू डिसेबल है फिर भी तू काम कर रहा है।
Is this clear everyone? ठीक है, अच्छा तो बच्चा ये होते हैं जनरली, याद रखना मोर देन 12 मंथ्स, ये होते हैं मोर देन 12 मंथ्स। नोट करोगे तो साथ साथ थोड़ा साइड पे नोट कर लेना। ये बेसिकली जनरली 12 मंथ्स या लेस होते हैं। ये कौन से होते हैं भैया? 12 मंथ्स और लेस वाले। वैसे इसकी डेफिनेशन सबकी डिटेल्स में आई जानी है, सारे बच्चे समझ गए। फिर एक होता है भैया पोस्ट एम्प्लॉय बेनिफिट। सपोज कर लो पोस्ट एम्प्लॉयमेंट, पोस्ट एम्प्लॉयमेंट मतलब नौकरी छोड़ने के बाद। आर यू अंडरस्टैंडिंग? नौकरी छोड़ने के बाद, ठीक है। अब एक चीज दिमाग में रखना, पोस्ट एम्प्लॉयमेंट बेनिफिट क्या होता है। जैसे फॉर एग्जांपल भैया नौकरी छोड़ दी, उसके बाद लास्ट में तुम्हें क्या मिलता है? ग्रेचुटी। ग्रेचुटी बेसिकली क्या होती है? मान लो ICM बोलता है भैया चोमू तूने ना बहुत अच्छा काम करा, फाइन, याद रखिएगा तूने बहुत अच्छा काम करा, चल अब तू आज रिटायर हो रहा है, तुझे मैं इतने पैसे देता हूं, 10 लाख, 15 लाख, 20 लाख। वो बेसिकली क्या है? ग्रेचुटी। मान लो ICM वाले मेरी पेंशन लगवा देते हैं, बोलते हैं भाई जब तक तू जिंदा है तब तक तेरे को इतने महीने पेंशन मिलेगी। ये सब कब मिलता है? नौकरी छोड़ने के बाद। या मान लो भैया <laughs> बुढ़ापा आ गया है, चल भैया तेरा जाने का समय आ गया है, तेरी मेडिकल केयर हम लोग करेंगे। बेटा बात समझ में आ रही है? ठीक है। फिर इन बेनिफिट्स को कहते हैं टर्मिनल बेनिफिट्स। अब ये टर्मिनल बेनिफिट्स क्या होते हैं? मान लो उन्होंने मुझे नौकरी से धक्के मार के निकाल दिया, उसे क्या बोलते हैं? रिट्रेंचमेंट। मान लो ICM वालों ने बोला गेट आउट, मेरे को नौकरी से धक्के मार, उसको क्या बोला बेटा? रिट्रेंचमेंट। बोलूंगा ऐसे नहीं जाऊंगा भैया, फिर तुम्हें कुछ कंपनसेशन देनी पड़ेगी, उसको क्या बोलते हैं? रिट्रेंचमेंट। मान लो उन्होंने मुझे धक्के मार के निकाल दिया, वो क्या हो गया? रिट्रेंचमेंट। मान लो प्यार से निकालना, उसे क्या बोलते हैं? वीआरएस। समझते हैं दोनों का डिफरेंस क्या है? रिट्रेंचमेंट चलो निकल भाग, और वीआरएस चल भैया जा, तेरे जाने की खुशी में पार्टी भी है। बात समझ में आ रही है? उसको क्या बोलते हैं? वीआरएस। इज दिस क्लियर? तो ये सब तरीके के बेनिफिट्स आपके कैटेगरी ऑफ एएस 15 में आएंगे। इज दिस क्लियर? जल्दी से नोट करें बेटा इसको। इस पूरे चार्ट को ऐसे ही बना लेना, याद रखना। टाइप्स आपके पास चार टाइप्स हैं, short term, long term, post employment और टर्मिनल बेनिफिट्स। याद रखेंगे शॉर्ट टर्म के कुछ एग्जाम्पल्स आगे दिए हैं, लॉन्ग टर्म के कुछ एग्जाम्पल्स आपको दिए हैं, पोस्ट एम्प्लॉयमेंट के कुछ एग्जाम्पल दिए हैं और टर्मिनल के कुछ एग्जाम्पल्स दिए हैं आपको।
हाँ जी भाई, I hope it is done बच्चा।
चलिए अब आता है चौथा पॉइंट जिसको हम बोलते हैं इंडिकेटर्स। अब बेसिकली बच्चा ये इंडिकेटर्स क्या है, देखिए मुझे एक बात बताइए, इंडिकेटर्स आपका मतलब यहां पर होता है कि भैया एक एम्प्लॉय, अब एम्प्लॉय की डेफिनेशन क्या है? एम्प्लॉय की डेफिनेशन जो है ना बड़ी वाइड होती है, याद रखिएगा। ये बेसिकली क्या है कि एक एम्प्लॉयर के साथ उसकी एम्प्लॉय का रिलेशनशिप, क्या वो बंदा आपका एम्प्लॉय है? मुझे एक बात बताओ, इस एएस का नाम क्या है? एम्प्लॉय बेनिफिट प्लान, ठीक है। क्या वो बंदा एक्चुअली में आपका एम्प्लॉय है? ये कैसे पता लगेगा? ठीक है, मैं आपको ना एक चीज बताता हूं। देखिए एक एएस पंद्रह में ना एक बहुत गहरी बात है, वो जब एम्प्लॉय की डेफिनेशन देते हैं ना तो वो दो टर्म्स को डिफाइन करते हैं। एम्प्लॉय की डेफिनेशन के वक्त याद रखना बच्चा, इसको भी आप नोट कर लेना, दो टर्म्स को डिफाइन करते हैं। एक होता है कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सर्विस, ये टर्म समझिएगा बेटा, और एक होता है कॉन्ट्रैक्ट फॉर सर्विस। बच्चे बोलेंगे सर दोनों सुनने में तो एक ही जैसा लगता है, नहीं भैया बड़ी खतरनाक टर्म्स हैं। एक है कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सर्विस और एक होता है कॉन्ट्रैक्ट फॉर सर्विस। ये दोनों में फर्क है भाई। Contract of service and for service में फर्क होता है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए, छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं भाई, मिस्टर एक्स, ठीक है, वो एम्प्लॉय हैं, मान लीजिए कंपनी है टाटा लिमिटेड की। टाटा लिमिटेड ने उनसे तीन साल का सर्विस कॉन्ट्रैक्ट कर लिया। टाटा लिमिटेड ने भैया क्या करा, तीन साल का सर्विस कॉन्ट्रैक्ट कर लिया कि भैया तीन साल तक मिस्टर एक्स टाटा लिमिटेड के लिए ही काम करेंगे, टाटा लिमिटेड के लिए ही काम करेंगे। तो बच्चों ये क्या है, contract of service. Is this clear? तो तीन साल के लिए उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट कर लिया कि mister X will work only for Tata Limited. Now इसका मतलब यह होता है mister X will follow all the instructions given by Tata Limited. Mister X will follow all the instructions given by Tata Limited. Mister X can not be part of any other organisation.
Is this clear? Suppose Mister X is a Chartered Accountant, Tata Limited कहता है भैया तू खाली मेरे लिए काम करेगा, तो ये क्या हो गई? जॉब। ये क्या हो गई? नौकरी। ये क्या हो गई भैया? नौकरी। तो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सर्विस क्या होता है? नौकरी। तो क्या सर ये एएस पंद्रह में कवर करता है? यस, ये एएस पंद्रह में कवर करता है। तो पहले तुम लोग को यह जानना जरूरी है कि भैया मेरा एम्प्लॉयर के साथ एम्प्लॉय का रिलेशनशिप है कि नहीं है। तो जब भी टर्म आती है कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सर्विस, तो याद रखिएगा ऑफ सर्विस में एम्प्लॉयर एम्प्लॉय का रिलेशनशिप होता है, एएस पंद्रह उसको कवर करता है। Is this clear? ठीक है, अब मैं आपसे बात करता हूं contract for service. For example Mister X जो है वो एक सीए हैं, ठीक है, और सीए प्रोफेशनल्स हैं भैया, वो अपना प्रैक्टिस करते हैं। अच्छा, अब उनका एक क्लाइंट है और कॉन्ट्रैक्ट उनके साथ भैया उन्होंने करा हुआ है। क्लाइंट का नाम है सपोज कर लीजिए टाटा लिमिटेड, और उनका एक और क्लाइंट है, फॉर एग्जाम्पल सपोज कर लीजिए रिलायंस लिमिटेड। भाई साहब अब मैं आपको कहना ये चाहता हूं, ये जो हैं ये बेसिकली बंदे कौन हो गए? प्रोफेशनल्स। ये बंदे कौन हो गए? प्रोफेशनल्स। आर यू अंडरस्टैंडिंग बेटा? तो क्या ये एएस पंद्रह में कवर होते हैं? नहीं, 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 क्योंकि ये एम्प्लॉय की डेफिनेशन क्लियर नहीं करते। तो मेरा कहने का मतलब आपको पहले इंडिकेटर समझना पड़ता है कि एम्प्लॉयर एम्प्लॉय का रिलेशनशिप क्या है। एम्प्लॉयर एम्प्लॉय का रिलेशनशिप को डिफाइन करता है ये दो टर्म्स, एक होती है कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सर्विस, एक होती है कॉन्ट्रैक्ट फॉर सर्विस। ये दोनों में फर्क होता है, ठीक है। तो ये दो टर्म्स भैया पूरी अच्छे से आपके दिमाग में परमानेंटली स्टोर होनी चाहिए, contract of service and for service, ठीक है, याद रखिएगा। तो जो प्रोफेशनल्स होते हैं वो एएस पंद्रह के अंदर कवर नहीं करते। अब जरा दो मिनट सुनना, फिर आपको नोट करने का समय देता हूं। दो मिनट लैंग्वेज को सुनना। इंडिकेटर्स का मतलब क्या है? इंडिकेटर्स का मतलब है एम्प्लॉय एम्प्लॉय का रिलेशनशिप कैसे इंडिकेट होता है। सबसे पहले एक एम्प्लॉयर एम्प्लॉय का रिलेशनशिप एग्जिस्ट होगा जब वो आपके पास प्रॉपर एक एम्प्लॉयमेंट का कॉन्ट्रैक्ट होगा, ऑब्वियसली कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एम्प्लॉयमेंट होगा। दूसरा, individuals are considered employees for legal, tax, social security purposes. मतलब आपको हर पर्पस के लिए भैया आप एम्प्लॉय हो हमारी कंपनी के लिए, चाहे लीगल मैटर्स हो, चाहे टैक्सेबल मैटर्स हो, चाहे सोशल मैटर्स हो, तुम हर तरह से कंपनी का साथ दोगे। For example, there is a large amount of oversight and direction by the employer and necessary tools, equipments and materials are to be provided by employer. मतलब वहां पर पूरा का पूरा ओवरसाइट, ओवरसाइट का मतलब क्या हो गया भैया, एम्प्लॉयर तुम पे नजर रखेगा, काम कर रहा है ना? हाँ काम कर रहा है। बात समझ में आ रही है? तो तुम पूरी उसकी डायरेक्शन के अकॉर्डिंगली काम करोगे, तभी तो एम्प्लॉय कहलाओगे। तो एम्प्लॉयर तुम पूरे भैया उसके कंट्रोल में हो, पूरे उसके डायरेक्शन के अकॉर्डिंगली काम करोगे, और जो भी तुम्हें टूल्स इक्विपमेंट चाहिए तुम घर से मत लाओ, तुम्हें हम यहां प्रोवाइड कर देंगे। बड़ा बात समझ में आ रही है, ठीक है। Services are perform at a location specified by employer. अब जैसे फॉर एग्जाम्पल भैया मैंने एग्जाम्पल दिया ICM, ICM मेरा एम्प्लॉयर है, उन्होंने मुझे बोला, बोलता भैया तू घर से कंप्यूटर मत लेकर आ, तेरे को यहां प्रोवाइड कर देंगे, घर से टैबलेट मत लेकर आ, तेरे को प्रोवाइड कर देंगे, और पढ़ाना तूने इधर आकर है। कल को बोलूंगा नहीं यार मेरा मन नहीं कर रहा, मैं घर बैठ के पढ़ाता हूं, मारेगा एम्प्लॉयर मेरा। बात समझ में आ रहा है बेटा, समझ में आ रहा है, ठीक है। अब जैसे फॉर एग्जाम्पल ICM कौन है? तुम लोग, तुम लोग कौन हो? एम्प्लॉयर। मैं कौन हूं? एम्प्लॉय। तो भैया तुम लोग को बेनिफिट प्रोवाइड करना चाहिए। बात समझ में आ रही है, ठीक है। सिर्फ सैलरी मत दो, एक्स्ट्रा बेनिफिट दो। कल को बच्चे, सर आप चिंता मत करो, नई गाड़ी आपको लेके देते हैं। बच्चे Employee Benefit है भैया। कल को मान लो तुम लोग आ गए, सर आप हमें CA INTER करा दो, मर्सिडीज देंगे। मैं कहा जी पक्की बात है, मैं तो जान लगा दूं बच्चे पे। ठीक है भाई, वादा तो करो, कोई कोई वादा कर रहा है? एक बार भैया कॉन्ट्रैक्ट कर लो फिर देखो, ठीक है। तो भाई साहब अच्छा, इसके बाद क्या होता है, ये चार पॉइंट्स तो हैं इंडिकेटर्स। तो ये इंडिकेटर्स का मेरा कहने का मतलब क्या हो गया कि भाई ये चार इंडिकेटर्स हैं जिससे एम्प्लॉयर एम्प्लॉय का रिलेशनशिप प्रूव होता है। Next, services provided through an entirely are in substance services provided for specific individual indications of which could be of that entity. कहने का मतलब सर, कई बार क्या होता है कि सपोज कर लीजिए कि कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सर्विस तो होता है, उसमें थोड़ा सा कॉन्ट्रैक्ट फॉर सर्विस का हिंट भी आ जाता है। अब फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए एक सीए है, वो सीए क्या भैया, वो टाटा के लिए काम करता है। अच्छा, वो सीए उसका परमानेंट एम्प्लॉय नहीं है, वो सीए टाटा लिमिटेड का परमानेंट एम्प्लॉय नहीं है, बट कई बार वो क्या करता है, वो आपको सिर्फ सर्विसेज देता है और सर्विसेज जो आपको देता है वो सिर्फ आपको ही प्रोवाइड करता है, उसके और कोई क्लाइंट नहीं है, उसके और कोई क्लाइंट नहीं है। तो क्या वो आपका एम्प्लॉय होगा? हाँ जी होगा, ये भी इंडिकेट करता आपका एम्प्लॉय है। मान लो भैया सीए है, सीए का एक ही क्लाइंट है, कौन? टाटा लिमिटेड। कहता है दूसरा क्लाइंट रखने की तो कोई जरूरत नहीं है, तो जो काम करना है तो मैं दे दूंगा सारा। दूसरा, वो कई सालों से टाटा लिमिटेड के साथ काम कर रहा है, serve the employer for a long period, ठीक है, और उसको आ, कोई फाइनेंशियल रिस्क नहीं बेयर करना।
क्योंकि एम्प्लॉय का फाइनेंशियल रिस्क कहां पर होता है भैया? एम्प्लॉय तो खाली सैलरी लेता निकल जाता अपना। बात समझ में आ रहा है? तो भैया एम्प्लॉय का वैसे भी कोई फाइनेंशियल रिस्क नहीं होता। And requires explicit permission of the employer to concurrently undertake additional employment. मतलब फॉर एग्जाम्पल टाटा लिमिटेड ने उनके साथ कॉन्ट्रैक्ट करा हुआ है सीए के साथ, सीए मिस्टर एक्स के साथ, कि भाई साहब तू अगर कहीं और दूसरा क्लाइंट बनाएगा पहले मुझसे पूछेगा। तो क्या ये एम्प्लॉयर एम्प्लॉय का रिलेशनशिप है? यस, ये भी एम्प्लॉयर एम्प्लॉय का रिलेशनशिप है। तो क्या ये सब चीजें एएस पंद्रह में कवर करेंगी? यस। तो याद रखना तुम लोगों को पहले ये इंडिकेटर्स देखने पड़ते हैं एम्प्लॉय की डेफिनेशन को प्रूव करने के लिए। इज दिस क्लियर? जल्दी से नोट करें बच्चा इसको। ये कुछ हमारे आठ पॉइंट्स हैं जो आपको डिफाइन करेंगे एम्प्लॉयर एम्प्लॉय का रिलेशनशिप, मतलब ये रिश्ता क्या कहलाता है। जल्दी से इसको नोट कर ले।
बेटा जब तक बच्चे नोट कर रहे हैं, एक आवश्यक सूचना, जितने लोगों ने ए एस 26 और 28 का कल टेस्ट दिया था ना, उसकी एक प्रॉपर आंसर की आज अपलोड हो जाएगी, ठीक है। उसके साथ एक बार अपने टेस्ट को मिला लेना। डेफिनेटली क्वेश्चन पेपर बेटा आप लोग के पास है, everybody has the question paper, ठीक है। तो भाई अब एक बार आंसर की से मिला लेना, आपको पता लग जाएगा कि आपका उसमें क्या करेक्शन होना चाहिए। तुम लोग को अपने टेस्ट के रिजल्ट्स इवैल्यूएट करोगे, वैसे मार्क्स तो तुम्हें मिलेंगे ही ऑब्वियसली, चेक होके प्रॉपरली सारा मिलेगा, फिर भी फॉर द टाइम बीइंग। हाँ जी, इज दिस डन? चलिए जी, अब आते हैं हम लोग इसके नेक्स्ट पॉइंट पे, पॉइंट नंबर 5। तो अगर आप देखोगे तो पहला बच्चा हमारा फ्लो चार्ट क्या बना, ये हमारा फ्लो चार्ट बन जाता है साथ में। तुमने पहले क्या करना है, इंट्रोडक्शन, दूसरा क्या करना है, फैक्टर्स, तीसरा क्या करना है, टाइप्स ऑफ एम्प्लॉय बेनिफिट्स, फिर चौथा पॉइंट क्या है बेटा इस क्वेश्चन में, इस एएस में, इंडिकेटर्स। समझ गए बेटा? तो यही तुम्हारा फ्लो चार्ट बन जाता है, सारे बच्चे समझ जाना, राइट। अब हम लोग आते हैं अगले अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के पार्ट पे, दैट इज नंबर 5। देखो बेटा ये जो एएस है ना, इसके अंदर एक बड़ी ही इंपॉर्टेंट टर्म है जिसको हम बोलते हैं शॉर्ट टर्म Employee Benefits। अब मैं आपको यहां पर बता चुका हूं कि हम लोग यहां पर Employee Benefits हमारे पास बेसिकली चार तरह के होते हैं। तो जो सबसे ज्यादा रेलेवेंट और डिटेल्ड में होता है उसको हम बोलते हैं शॉर्ट टर्म Employee Benefits। ठीक है, शॉर्ट टर्म बेसिकली कौन से होते हैं? जो 12 महीने से कम वाले होते हैं, मैंने आपको बता दिया है। अब ये जो शॉर्ट टर्म Employee Benefits होते हैं ना बच्चा, ये आमतौर पे तीन टाइप्स के होते हैं। ठीक है, तो बच्चे बेटा इसको तो साथ-साथ ही नोट कर लो क्योंकि ये इजी है। आमतौर पे ये तीन तरह के होते हैं। एक नंबर वन, इसको बोलते हैं profit sharing and bonus plans. अच्छा, ये कैसा बेनिफिट होता है? वैसे तो मैं इसको डिटेल में आपको बताऊंगा profit sharing and bonus plans, but थोड़ा सा आपको वैसे बताता हूं। आप मुझे एक बात बताओ, सपोज कर लो तुम मेरे कंपनी के एम्प्लॉई हो भाई, मैंने तुम लोग को बोला, मैंने कहा एक काम करो, तुम अच्छा काम कर रहे हो ना, मैं तुम्हें कंपनी का 5% प्रॉफिट का हिस्सा देता हूं साथ में, सैलरी के अलावा। आर यू अंडरस्टैंडिंग? सैलरी के अलावा कंपनी के प्रॉफिट में 5% हिस्सा। तो ये क्या प्रॉफिट शेयरिंग प्लान है? हाँ जी सर। ये शॉर्ट टर्म होता है? हाँ जी। अच्छा, दूसरी बात, बोनस प्लान, जैसे होता है ना कि भैया तुमने बहुत अच्छा काम करा, लो भैया दिवाली आई, लो बोनस लो हमसे। बेटा you understanding? Short term benefit के अंदर पहला कौन सा होता है? Profit sharing and bonus plan. फिर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म होती है जिसको हम कहते हैं very very important, short term paid absences. Sir ये basically short term paid absences क्या होती है? देखो, अब ये बेसिकली शॉर्ट टर्म प्लान्स होते हैं जो हम लोग अपने एम्प्लॉइज के लिए करते हैं। ये बेसिकली इसको हम दो कैटेगरीज में करते हैं, इसको समझना बेटा। एक होती है नॉन क्यूमुलेटिंग और एक होती है एक्यूमुलेटिंग। सर ये नॉन एक्यूमुलेटिंग और एक्यूमुलेटिंग बेसिकली क्या होता है, मैं तुम्हें यहीं पे थोड़ा सा बता देता हूं, तुम चाहो तो यहां पर एक छोटा सा एग्जाम्पल नोट कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल सपोज कर लीजिए तुम्हें साल की ना मैं 30 डेज की छुट्टियां देता हूं कि भैया साल में 30 दिन की छुट्टियां कर लो, मेरी बात को समझना, साल में 30 दिन की छुट्टियां कर लो और तुम्हारे पैसे नहीं काटूंगा। अच्छा, अब अगर सपोज कर ले कि एम्प्लॉई है, उस बेचारे ने, ये अलाउड है, हमें अलाउड लीव है, उस बेचारे ने मान लीजिए एक्चुअल लीव ली सिर्फ 20 दिन की। बात को समझो भाई, उस बेचारे ने एक्चुअल लीव ली सिर्फ 20 दिन की। अच्छा मुझे एक बात बताओ, तो क्या बाकी 10 दिन वो अगले साल कैरी फॉरवर्ड कर सकता है? नहीं, क्योंकि ये कौन सा केस है? नॉन एक्यूमुलेटिंग। तो याद रखना 10 डेज की leave can not be carried forward. क्या वो उसको आगे कैरी फॉरवर्ड कर सकता है? नहीं कर सकता। तो उसको 10 दिन की लीव इसी साल यूटिलाइज कर ली तो ठीक है, वरना बोलेंगे जा भैया जा, अब अगला तेरा नया साल शुरू होगा, तो 10 दिन की लीव को कैरी फॉरवर्ड नहीं कर सकता। ठीक है, याद रखिएगा। अच्छा, अब अगर सपोज कर लीजिए एक्यूमुलेटिंग, एक्यूमुलेटिंग में क्या होता है, सपोज कर लो कि तुम्हें अलाउड लीव दी थी मान लो 30 दिन की, ठीक है, तुमने एक्चुअल लीव ली, एक्चुअल लीव ली 20 दिन की। सर 10 डेज की छुट्टियों को अगले साल कैरी फॉरवर्ड कर सकता है? यस, वो अगले साल कैरी फॉरवर्ड कर सकता है। तो मतलब जो इसका अगला साल होगा, याद रखना उस साल उसको 30 दिन तो मिलेंगे ही मिलेंगे, साथ में 10 दिन पिछले साल के, तो उसकी टोटल लीव कितनी हो गई? 40। Is this clear? So accumulating में क्या होता है भाई साहब कि आप आगे लीव को कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो, पर नॉन एक्यूमुलेटिंग में क्या होता है कि इसको हम आगे कैरी फॉरवर्ड नहीं कर सकते। जब आप लोग नोट कर रहे हो ना, तो नॉन एक्यूमुलेटिंग और एक्यूमुलेटिंग का नीचे साथ साथ एग्जाम्पल लिख लेना। अब तुम्हारे पास क्या होता है भैया, इसमें एक्यूमुलेटिंग में दो टर्म्स होती हैं, एक्यूमुलेटिंग के आगे दो टर्म्स, एक होती है नॉन वेस्टिंग और एक होती है वेस्टिंग। अब तुम सोचोगे सर मुझे एक बात बताओ कि ये वेस्टिंग और नॉन वेस्टिंग क्या होती है। देखो सिंपल सी बात है, वेस्टिंग क्या होती है? Cash payment for unused leave. कहने का मतलब वेस्टिंग मतलब क्या हो गया बेटा, cash payment for unused leave. जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए एम्प्लॉय क्या कहता है, कहता है सर आप एक काम करो, आपने मुझे 30 दिन की छुट्टी देनी है ना, ठीक है, मैं एक काम करता हूं, मैं छुट्टी नहीं देता, मुझे आप पैसे दे दो और ज्यादा। मतलब इसको हम क्या बोलते हैं, लीव इनकैशमेंट। सिंपल सी भाषा में बात क्या करते हैं बेटा, टैक्स में आपने टर्म सुनी लीव इनकैशमेंट, मतलब इसमें क्या है, हम ना लीव के बदले पैसा ले लेते हैं। तो जब सपोज कर लो cash payment for unused leave, ठीक है, होता क्या है बच्चा, अगर सपोज कर लो जो अनयूज्ड पार्ट है हम लोग उसका पैसा आपसे ले लेंगे, उसको क्या बोलते हैं, कैश पेमेंट। नॉन वेस्टिंग में क्या होता है, इंप्लॉई को बोला जाता है भैया देख छुट्टी लेनी है ले ले, पैसे नहीं तुझे दूंगा।
ठीक है, तो नॉन वेस्टिंग बेसिकली क्या है? No cash payment for unused leave. तो याद रखना एम्प्लॉय दोनों में खुश है, ठीक है, जैसे दीदी बहुत खुश हैं, तो अगर आप नोटिस करोगे भैया एम्प्लॉय दोनों में खुश है। तो एक केस में क्या होता है कि आपको वहां पर पैसा मिल जाता है, अगर आप लीव को नहीं लेना चाहते हो पैसे ले लो, और नॉन वेस्टिंग में क्या होता है बेटा, पैसा नहीं मिलेगा। बोलता है भैया तो एक काम कर, छुट्टी करनी है छुट्टी कर ले, पैसे तुझे मैं अलग से कुछ नहीं दूंगा। बच्चों ये कहानी क्लियर है? अच्छा, बाकी इसके अलावा सारे शॉर्ट टर्म बेनिफिट्स सारे के सारे जो भी आपको एम्प्लॉयर आपके देना चाहता है। ओके, अब बेटा पांचवा पॉइंट क्लियर है, नोटेड है, एग्जाम्पल्स के साथ नोटेड है। अच्छा जी, अब तुम्हें एक चीज मैंने बताई थी जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होती है, जिसको हम बोलते हैं post employment. Long term benefit भी कराऊंगा, लॉन्ग टर्म बेनिफिट बच्चा डिटेल में करा दूंगा, क्योंकि लॉन्ग टर्म बेनिफिट में इतना टेंशन नहीं है, कोई इतना कोई पॉइंट नहीं है। बेसिकली जो पॉइंट है बेटा वो कौन सा है, शॉर्ट टर्म का और पोस्ट एम्प्लॉयमेंट का। अब जो पोस्ट एम्प्लॉयमेंट है ये क्या चीज होती है, देखो इसमें ना दो चीजें आपको समझनी है पोस्ट एम्प्लॉयमेंट बेनिफिट्स के अंदर। एक आपके पास टर्म आती है डिफाइंड कंट्रीब्यूशन प्लान, एक क्या आती है डिफाइंड कंट्रीब्यूशन प्लान। इसको ना मैं आगे से बोलूंगा डीसीपी। सर क्या ये लीगलाइज्ड एब्रीवेशन है? हाँ जी। अब मजे की बात है, बड़ी देर के बाद कुछ लीगलाइज्ड एब्रीवेशन आ रहा है बेटा। क्या बोलते हैं बेटा इसको? डीसीपी, डिफाइंड कंट्रीब्यूशन प्लान। अब ये डिफाइंड कंट्रीब्यूशन प्लान क्या होता है, देखिए अब फॉर एग्जांपल सपोज कर लीजिए, इस लाइन को पढ़ना दो मिनट सुन लोगे भाई, बड़ा अच्छी चीज है, दो मिनट सुन लो, मैं तुम्हें नोट करने का टाइम दे दूंगा। DCP are post employment benefit plans under which an enterprise pays fixed contribution into a separate fund and will have no obligation to pay further contributions. Under defined contribution plan, actuarial risk that benefits will be less than expected and investment risk that assets invested will be insufficient to meet expected benefits falls on employee. Sir ये क्या कहने का मतलब है, पूरी लाइन का एग्जाम्पल के साथ बताता हूं। फॉर एग्जाम्पल सपोज कर लीजिए दोस्त, एक मिस्टर एक्स है, मिस्टर एक्स जो है भैया वो एम्प्लॉय है टाटा लिमिटेड का, ठीक है। टाटा लिमिटेड कौन हो गया भाई साहब? एम्प्लॉयर। अब टाटा जी बोलते हैं देख भाई, हम तुझे हर महीने तेरी सैलरी में, तेरी सैलरी के लिए हम एक प्रोविडेंट फंड बना देते हैं और हम उसमें कंट्रीब्यूशन करते जाएंगे। मतलब हम उसमें सपोज कर लो ये रहा फंड, मान लो ये प्रोविडेंट फंड है, इसमें हम हर महीने सौ सौ रुपए डालते जाएंगे।
अब मान लो ये एक तेरे लिए प्लान सेट हो गया, सौ रुपया डालेंगे। अब वो सौ रुपया कुछ सालों बाद तेरे लिए इकट्ठा होके तुझे कितना पैसा मिलता है वो फंड जाने, सरकार जाने, क्योंकि सरकार का फंड होता है भैया, सरकार जाने तू जान, मेरा कोई मतलब नहीं है। मैंने तुझसे क्या वादा करा है, मैं तुझे हर बार फंड में सौ रुपया डालता जाऊं। कल को इसमें पैसा बढ़े कम हो, ये सब रिस्क किसका है? एम्प्लॉय का। इसमें ना दो टर्म्स आप देखोगे मैंने यूज करी है, एक का नाम है एक्चुरियल रिस्क और एक का नाम है इन्वेस्टमेंट रिस्क। एक्चुरियल रिस्क की डेफिनेशन मैंने ब्रैकेट में लिखी है, इसका मतलब क्या होता है कि भैया जो मैंने सोचा था उतना पैसा नहीं मिला। बात समझ में आ रही है? उसे क्या बोलते हैं? एक्चुरियल रिस्क। इन्वेस्टमेंट रिस्क की भैया जो एसेट मैंने जो इन्वेस्ट करे थे ना, मतलब जिस पैसे में मैंने, जिसमें, जिस एसेट में, जिस फंड में मैंने पैसा लगाया था, मुझे वो उतना बेनिफिट नहीं देगा। सपोज कर लो मैंने म्यूचुअल फंड में पैसा डाला, मैंने सोचा मुझे पंद्रह परसेंट रिटर्न आना चाहिए, नहीं आ रहा भैया उतना रिटर्न, तो ये रिस्क तो होता ही होता है, राइट। तो बच्चे एक बात याद रखना, इस केस में एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को बोलता है देख भैया ये रहा तेरा फंड, तेरे फंड में मैं सौ सौ रुपए हर महीने डालने का वादा करा था, मैं डालता जा रहा हूं। अब वो सौ तेरा दो सौ बने, सौ तेरा डेढ़ सौ बने, सौ तेरा एक सौ बीस बने, वो तेरी टेंशन है। बहुत सारी कंपनीज को ना एक्चुअली कंपलसरी होता है प्रोविडेंट फंड में कंट्रीब्यूट करना, ठीक है। सो प्रोविडेंट फंड कंट्रीब्यूशन जो होता है बहुत सारी कंपनीज के लिए कंपलसरी होता है, गवर्नमेंट कहती है आपको करना ही पड़ेगा, तो उस केस में उसको करना ही पड़ता है। तो ये कौन सा प्लान होता है बेटा, इस प्लान को क्या बोलते हैं? डीसीपी, डीसीपी। अच्छा, फिर होता है आपके पास डीबीपी। अब डीबीपी क्या होता है बच्चा, याद रखना, Defined benefit plans are post-employment benefit plans other than defined contribution plans. In defined benefit plans, the actuarial and investment risk falls on employer. इसमें क्या होता है भैया, याद रखना, ये सारा एम्प्लॉयर के ऊपर बेनिफिट आ जाता है। कहने का मतलब ये हो गया कि एम्प्लॉयर फॉर एग्जाम्पल एम्प्लॉय को बोलता है मैं तेरी रिटायरमेंट पे तुझे पच्चीस लाख रुपए दूंगा और मैं उसके लिए एक फंड बना रहा हूं, ठीक है, मैंने कितना गारंटी कर दिया, पच्चीस लाख रुपए। अब मान लो मैं उसके लिए फंड बना रहा हूं, मान लो फंड मैं बनाता जा रहा हूं, बनाता जा रहा हूं, फंड के जब उसकी एम्प्लॉय की रिटायरमेंट पे, एम्प्लॉय की रिटायरमेंट पे जो फंड की वैल्यू है ना, फंड की वैल्यू, फंड की वैल्यू बेटा सपोज कर लो तेईस लाख हुई भैया, बट मुझे उसको पच्चीस लाख ही देने पड़ेंगे, क्योंकि इसमें रिस्क किसका है, मेरा, एम्प्लॉयर का। Are you understanding? इसमें रिस्क किसका है, एम्प्लॉयर का। तो बेशक वो फंड की वैल्यू तेईस लाख बनी, पर मुझे उसको कितने देने पड़ेंगे, पच्चीस लाख। तो डिफाइंड बेनिफिट प्लान में क्या होता है, जो भी सारा का सारा रिस्क होता है वो कौन बियर करता है, एम्प्लॉयर।
So in defined contribution plans याद रखिएगा the contribution is charged to income statement, जो भी कंट्रीब्यूशन होगी इनकम स्टेटमेंट में चार्ज की जाएगी। Whereas in defined benefit plans detailed actuarial calculation is performed. कहने का मतलब भैया अब मुझे बात बताओ, यहां पर तो मेरा कोई टेंशन है नहीं। एएस पंद्रह किसके पॉइंट ऑफ व्यू से बनता है? एम्प्लॉयर के पॉइंट ऑफ व्यू से। वो बोलेगा भैया मैंने कंट्रीब्यूशन कर दिया, मेरा लिए सिंपल खर्चा। तो इसमें क्या होता है, डिफाइंड कंट्रीब्यूशन में एम्प्लॉयर क्या बोलेगा, भैया मेरे लिए सिंपल खर्चा, तो मैंने सिंपल खर्चा कर दिया, बात खत्म हो गई। बट डिफाइंड बेनिफिट प्लान में क्या होता है भैया, भाई मेरे को तो वो फंड इकट्ठा करके देना पड़ेगा, तो मुझे यहां पर प्रेजेंट वैल्यू से कैलकुलेशन करनी पड़ती है। वो याद है पीवी से मल्टीप्लाई करते थे उसके रेट से, तो मुझे यहां पर कैलकुलेशन करनी पड़ती है। इसको कहते हैं detail actuarial calculation is perform by employer. Is this clear everyone? I can't hear. चलो भैया, ये आपका पूरा एएस पंद्रह का समरी है, जैसा कि आप जानते हैं। इसको हमने नोट करना है। नोट करने के बाद हम लोगों ने वहां पर अब डिटेल पे आना है और अब आप अपने icai की पुस्तकें खोल सकते हैं और हम इसका डिटेल शुरू करेंगे इसके बाद। तो सारे बच्चे पहले फटाफट से इसको अच्छे से नोट कर लें।
आई होप दोस्तों ये नोटेड है सारे बच्चों का, ठीक है। चलिए तो भाई ये तो हो गया हमारा एक समरी। जैसा कि आप जानते हैं हम हर एएस को दो दो तीन तीन बार करते हैं भाई। तो ये बच्चा आपका समरी प्लस समरी चार्ट हो गया। आप इसको इसी तरीके से अपना समरी चार्ट में प्रेजेंट कर सकते हो। तो इस एएस में कुल मिला के अगर मैं आपसे डिफाइन करूं तो छह मेजर पॉइंट्स हैं। एक बार आखिरी बार बता रहा हूं बेटा, अच्छे सुन लेना। पहला होगा इंट्रोडक्शन, दूसरा होगा फैक्टर्स, तीसरा होगा टाइप्स ऑफ एम्प्लॉय बेनिफिट्स, चौथा होगा इंडिकेटर्स, ठीक है, पांचवा बेटा इसमें होगा शॉर्ट टर्म एम्प्लॉय बेनिफिट्स, छठा होगा पोस्ट एम्प्लॉयमेंट बेनिफिट्स। तो कुल मिला के भाई साहब इस अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में छह डिफरेंट पॉइंट्स हैं। इज दिस क्लियर एवरीवन? ठीक है जी। चलिए अब आप लोग बेटा थोड़ी देर के लिए आईसीए की बुक निकाल लीजिए। Liability based accounting standard AS 15 employee benefit क्या है, आइए यहां से थोड़ा सा इसका डिटेल समझते हैं। समझिए, सबसे पहले अगर मैं आपसे बात करता हूं तो इंट्रोडक्शन, जैसा मैंने आपको बताया कि ये जो एएस है ये बेसिकली सारे के सारे Employee Benefits के साथ डील करेगा और इसमें जो कंसिडरेशन होती है वो आपके पास कैश या काइंड दोनों में होती है। बस आपको सिर्फ दिमाग में रखना है इसमें सिर्फ शेयर बेस्ड पेमेंट्स को इंक्लूड नहीं करते हैं। Is this clear everyone? So जो एम्प्लॉय बेनिफिट होते हैं याद रखेंगे वो आपके पास एक फॉर्मल प्लान या एग्रीमेंट भी हो सकता है, फॉर्मल प्लान या एग्रीमेंट दैट मीन्स जैसे सपोज कर लो हम कहते हैं ना एम्प्लॉइज को हम लोगों ने भाई वहां पर एम्प्लॉय कर लिया एक एग्रीमेंट के अकॉर्डिंगली या लेजिस्लेटिव रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंगली, मतलब एक लीगल वे में, या इनफॉर्मल प्रैक्टिसेस जिसको हम कैजुअल एम्प्लॉइज बोलते हैं कि यार कभी एम्प्लॉय करा कभी निकाल दिया, तो हर तरह के एम्प्लॉय बेनिफिट जो भी हम अपने एम्प्लॉय को देते हैं सब कुछ इसमें इंक्लूड किए जाते हैं। इज दिस क्लियर एवरीवन? ठीक है जी। नेक्स्ट अगर हम डिस्कस करेंगे भैया हमारे जो फैक्टर्स हैं, जो मैंने आपको चार मेन बता दिए हैं, वो ये चार मेन फैक्टर्स हैं जो मैंने आपको कहा था कि ये स्टैंडर्ड चार चीजें बड़ी अच्छे से क्लियर करता है। वो स्टैंडर्ड क्या-क्या चार चीजें क्लियर करता है कि भाई आपके इसमें हर तरह के एम्प्लॉइज होंगे, कैश या काइंड में हम दे सकते हैं, Employee बेनिफिट्स जो होते हैं वो उसके बच्चों को भी मिल सकता है, उसकी नाइफ मतलब उसकी वाइफ को भी मिल सकता है, याद रखिएगा, ठीक है। और या तो हम डायरेक्टली पेमेंट उसको करेंगे या उसके लीगल हायर्स को करेंगे। इज दिस क्लियर? यहां तक पढ़ना है सर, नीचे वाला पैराग्राफ घर पे फ्री है तो पढ़ते रहना बेटा आराम से। और आ जाइए इलस्ट्रेशन वन, थोड़ा मार्किंग कर लेना भैया किताब में क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है, ठीक है, ताकि हम अपना बेकार का समय ना वेस्ट करें और अपने कीमती समय को हम किसी और कार्य में व्यवस्थित कर लें। इज दिस क्लियर एवरीवन भाई? ठीक है जी। सबसे पहले भैया आइए इलस्ट्रेशन वन। अच्छा आपको मजे की बात बताता हूं, हमारे एक मित्र हैं, वो इसको कैसे प्रोनाउंस करते हैं, इलुस्ट्रेशन वन, याद रखिएगा। तो वो मुझे प्रोनाउंसिएशन बड़ा अच्छा लगा, इलुस्ट्रेशन, ठीक है, मतलब ऑब्वियसली आपकी कक्षा का विद्यार्थी नहीं है वो, ठीक है, तो वो दूसरी कोई कक्षा का विद्यार्थी भैया वो क्या बोलेगा इसको, इलुस्ट्रेशन। मेरे को कल ही वर्ड सुनने में आया, मुझे बड़ा ही पसंद आया। ओके, तो भाई साहब इस केस में याद रखिएगा आपके पास क्या लिखा है, what are the kinds of employees covered in revised AS 15, whether a formal employer employee relationship is necessary or not for the benefits to be covered under the standard. तो पहला इलस्ट्रेशन क्या है कि कौन-कौन से एम्प्लॉइज हम लोग को यहां पे चाहिए होते हैं, मैंने आपको इंडिकेटर्स बताए हैं, ठीक है। और क्या एक फॉर्मल प्रॉपर एग्रीमेंट एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय के बीच में होना चाहिए बेनिफिट्स को कवर करने के लिए। देखिए ये जो पैराग्राफ है ना, आपको एक चीज बताता हूं, ये जो हमारा एएस पंद्रह है ना, अगर तुम इसको ध्यान से पढ़ोगे तो ये पहली बात एम्प्लॉय को डिफाइन ही नहीं करता, ठीक है। ये एम्प्लॉय को प्रैक्टिकली कहीं पे भी इसकी डेफिनेशन, अगर हम टर्म्स की बात करें ना कि एम्प्लॉय को डिफाइन कर लो, तो ये एम्प्लॉय को डिफाइन ही नहीं करता, पहली बात याद रखना। सो बच्चा ये स्टैंडर्ड कहीं से भी एम्प्लॉय को डिफाइन नहीं करता है, ये बात दिमाग में रखना। वो बेसिकली कहता है, बोलता है एम्प्लॉय कौन होता है, जो आपको सर्विसेज देता है, चाहे वो फुल टाइम हो, चाहे वो पार्ट टाइम हो, चाहे वो कैजुअल हो, चाहे वो आपका डायरेक्टर हो या आपका मैनेजमेंट पर्सनल हो, सब आपके एम्प्लॉय हैं।
राइट। एक चीज याद रखना, क्या हमें एक फॉर्मल एग्रीमेंट की जरूरत है? नहीं, हमने अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा इनफॉर्मल प्रैक्टिसेस से भी काम चलता है। बात समझ में आ रही है? हमने अभी पढ़ा भैया, यहां पर क्या पढ़ा हमने, इनफॉर्मल प्रैक्टिसेस से भी एम्प्लॉय बेनिफिट का काम चल जाता है। तो क्या हमें फॉर्मल एग्रीमेंट करने की जरूरत है? नहीं बच्चा। तो यही बात आपको नीचे लिखी है, ये स्टैंडर्ड कहता है there is no requirement for formal employer employer relationship. ठीक है, याद रखना। तो हम लोग को यहां पर कोई फॉर्मल एग्रीमेंट करने की जरूरत है? नहीं। अच्छा, अब यहां पर आपको अच्छे से बात समझनी है। Generally outsourcing contracts may not meet the definition of employer employee relationship. Sir जी ये क्या कहने का भाव है? कई बार होता है आप काम को आउटसोर्स करवा लेते हो। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको छोटा सा एग्जाम्पल देता हूं। देखो मैं आपको अपना प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस बताता हूं। जो छोटे मोटे टेस्ट उसकी टाइपिंग होती है वो तो मैं इन लोगों को बोल देता हूं स्टाफ को कर लो। और जैसे किताब टाइप करनी भैया, इतनी किताब कहां टाइप करेगा स्टाफ, ठीक है, उनसे होगी भी नहीं, because they are not professional typist. Are you understanding? तो मैं क्या करता हूं बेटा, मैं जो आपकी सारी बुक जो मैं आपको देता हूं ना, मैं उसको आउटसोर्स करवाता हूं। मैं स्पेसिफिकली एक बाहर बंदा उसको दिया, उसको अपना मटेरियल दिया, उसको बोला भैया तू उसको टाइप कर। अब आप मुझे बताओ क्या वो बंदा मेरा एम्प्लॉई है? फॉर एग्जाम्पल एक्स है, मैंने उसको टाइपिंग का काम दे दिया, मैंने कहा भैया तो एक काम कर, मेरे लिए काम कर, क्या वो मेरे लिए एम्प्लॉई है मेरा? वो नहीं, क्योंकि वो सिर्फ मेरा काम नहीं कर रहा, he is a professional typist. So what I am doing is I am outsourcing my work. You got my point? I am outsourcing my work. तो याद रखना जो आउटसोर्सिंग कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं वो आपका एम्प्लॉयर एम्प्लॉय का डेफिनेशन नहीं मीट करता। मैंने आपको 10 मिनट पहले बताया भैया, contract of service and contract for service. तो बच्चा ये जो आउटसोर्सिंग कॉन्ट्रैक्ट है ये बेसिकली कॉन्ट्रैक्ट फॉर सर्विस वाली बात हो गई, ठीक है, याद रखिएगा। अच्छा तो बच्चों ये बात याद रखना, इसको contract of service and contract for service को आपको थोड़ा क्लासिफाई करना होता है, ठीक है। अब जैसे for example contract for services implies a contract for rendering services, for example professionals, ठीक है, उनके ऊपर हमारा लिमिटेड कंट्रोल होता है। मैं उसको बोल दूंगा, मैंने कहा भाई मेरा ये काम कर दे, मुझसे पैसे ले ले, बात खत्म। अब वो काम ये थोड़ी कि मेरे सेंटर पे बैठ के करेगा, उसको तो नहीं होए तो इधर आ, इधर पहले इधर बैठ के टाइप कर, मेरा डायरेक्शन है तो यहां पर खड़े होके काम करेगा, ऐसा मैं कुछ नहीं कह सकता उसको, क्योंकि वो मेरा क्या है, कॉन्ट्रैक्ट फॉर सर्विस। अब सपोज मैंने आपका टेस्ट टाइप कराना, उसको बोलूंगा नहीं भैया टेस्ट घर पे नहीं लेके जाना, तो बच्चों को लीक कर देगा, तो यहीं पे बैठ के टेस्ट टाइप कर। तो ये क्या है बेटा, contract of service. Are you understanding the difference? तो बच्चे बेटा इस चीज को दिमाग में रखना। तो कहने का मतलब ये होता है कि भैया कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सर्विस जो होता है वो एम्प्लॉयर एम्प्लॉय रिलेशनशिप बताता है, बट जो कॉन्ट्रैक्ट फॉर सर्विस होता है वो एम्प्लॉयर एम्प्लॉय रिलेशनशिप नहीं बनाता। तो कहने का मतलब कॉन्ट्रैक्ट फॉर सर्विस में एस पंद्रह एप्लीकेबल नहीं है एंड कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सर्विस में एएस पंद्रह एप्लीकेबल है।
पहली इलुस्ट्रेशन क्लियर है आप लोगों को? दिल लग गया बेटा पहली इलुस्ट्रेशन से? ओके जी, आइए। एक एंटरप्राइज को भैया इनफॉर्मल प्रैक्टिसेस में कब एम्प्लॉय बेनिफिट देने होते हैं? सर आपने बोला कि इनफॉर्मल प्रैक्टिसेस के अंदर एम्प्लॉय बेनिफिट आ जाता है, मैंने कब मना करा? आता है भैया। देखो क्या होता है कि आपको कई बार क्या होता है कि आपको एम्प्लॉय को कई बार इनफॉर्मल प्रैक्टिसेस में भी वहां पर अल्टीमेटली बेनिफिट देने पड़ते हैं। अब फॉर एग्जांपल सपोज कर लीजिए इनफॉर्मल प्रैक्टिसेस, छोटा सा एग्जांपल बताता हूं, ये लीजिए, मान लीजिए बेटा एक छोटा सा प्यार भरा एग्जांपल लेते हैं। हम्म, हाँ जी, मान लीजिए इधर से इसको पकड़ते हैं, हाँ जी चलो, ये भैया मान लीजिए इस कहानी के सारे पात्र काल्पनिक है, इसका वास्तविक जीवन से कोई लेना देना नहीं है, समझ गए सारे। ये हमारे मिस्टर हैप्पी मिसप्रिंट हैं, ठीक है जी, ये मिस्टर हैप्पी सिंह है, हैप्पी मिसप्रिंट जी। और मान लीजिए बेटा ये इनका एम्प्लॉयर है, राइट। मान लीजिए मिस्टर चिमांशु, ये इनका एम्प्लॉयर है, मान लीजिए मिस्टर चिमांशु। अब भैया हैप्पी जी जो हैं वो जीवन में बहुत ज्यादा खुश हो गए हैं, अब वो जीवन में थोड़ा दुखी होना चाहते हैं, तो वो शादी करने जा रहे हैं। कहते हैं बहुत हो गई मेरी खुशी बस। अब वो क्या करने जा रहे हैं हैप्पी जी, बोलते चल यार अब मैंने अपनी मिस ढूंढ ली जिसने प्रिंट डाला हुआ था, तो अब मैं विवाह के बंधन में बनने जाता हूं, चलो ठीक है। चिमांशु बोलता है आहा वाह, तू शादी करने जा रहा है, तो अब यहां पर जो मिस प्रिंट है जिसके साथ वो विवाह हो रहा है, शादी हो रही है, शादी आएगी तो बेटा खर्चा तो लगेगा ही लगेगा। मान लीजिए चिमांशु ने क्या करा, उसको वहां पर उसके विवाह के उत्सव पे एक लाख रुपए का एम्प्लॉय बेनिफिट दे दिया। अब आप मुझे बताइए चिमांशु का क्या सेल्फिश इंटरेस्ट हो सकता है? मतलब I mean to से, ओ यार तुम लोग बात को कहां ले जाते हो भाई। मैं चाहता हूं वो आपको कहने की वो अपने एम्प्लॉय को बेनिफिट क्यों दे रहा है, आप बताइए वो अपने एम्प्लॉय को बेनिफिट क्यों दे रहा है? वो अपने एम्प्लॉय को बेनिफिट इसलिए दे रहा है ताकि एम्प्लॉय उसके लिए फ्यूचर में अच्छा काम करे, ठीक है। तो मुझे बताइए ये जो शादी के उत्सव पे दिया जाने वाला एक लाख रुपया, ये एएस पंद्रह कवर करेगा कि नहीं करेगा? ये बताओ। करेगा, ये भी Employee Benefit है, इसी को तो इनफॉर्मल प्रैक्टिस बोलते हैं। भैया फॉर्मल तो सब उसको पैसा दे रहे हैं, अब इनफॉर्मल प्रैक्टिस में दिया जाने वाला किसी भी प्रकार का बेनिफिट, जैसे सपोज के त्योहार है, कोई शादी है, कोई कुछ है, तो आप उसको पैसे दे रहे हो, तो ये भी एक तरह से क्या है, Employee Benefit। Is this clear? ठीक है, तो तुम लोग को बेटा यही चीज समझानी है, तुम लोग को बच्चा यही पढ़ाना है। फॉर एग्जाम्पल इस लाइन को पढ़ लेना। For example employer has a practice of making a lump sum payment on the occasion of festival or regularly grant advances against informal benefits to employees. तो बोलता है भैया जैसे मान लो कोई फेस्टिवल में या कोई एडवांस दे दिया उसको लाइक वहां पर अल्टीमेटली, तो ये सारी चीजें जो होती है ये Employee Benefit होता है। अच्छा, अब अगर सपोज कर लो, मैं थोड़ा सा एग्जाम्पल को चेंज करता हूं, ठीक है। मेरे को एक बात बताओ, यहां पर अगर सपोज कर लीजिए चिमांशु सियाना बंदा कहता है ठीक है तेरे को मैं लाख रुपए देता हूं, लाख रुपए ना तू एक काम कर बेनिफिट छोड़, तू लोन की तरह ले ले और तू मुझे वापस करेगा लोन। अब बताओ ये Employee Benefit है, तो ये केस टू केस पे डिपेंड करेगा। बात समझ में आई? Employee Benefit मतलब एम्प्लॉय को वापस नहीं करना भैया, फायदा मिला उसको। Are you understanding? तो ये हमेशा केस टू केस पे डिपेंड करेगा कि Employee Benefit है कि नहीं है, ठीक है। कल को सपोज चिमांशु बोलता ठीक है भैया तू लाख रुपए नहीं दे सकता, तू एक काम कर, तू, तू मुझे इसका इंटरेस्ट पे कर दे। पूरी बात तो सुन लिया करो भाई, तू मुझे इसका इंटरेस्ट पे करना शुरू कर दे। तो भैया बताओ क्या ये लाख रुपया जो है जिसका इंटरेस्ट वो उससे ले रहा है, क्या ये Employee Benefit है? नहीं, ये भी इसका लोन का तरह इंटरेस्ट हो गया। सो बच्चा याद रखो इस केस में दोनों सिचुएशन में आपको बड़ी केयरफुल जजमेंट करनी पड़ती है। इनफॉर्मल प्रैक्टिसेस में देखना है कि क्या एम्प्लॉय को वाकई में बेनिफिट हो रहा है कि नहीं हो रहा, ठीक है। तो याद रखना अल्टीमेटली क्या कहते हैं, इस लाइन को पढ़ेंगे, careful judgement should be applied in assessing whether an obligation has arisen, particularly in instances where an enterprise practice is to provide improvements only during the collective bargaining process and not during any informal process. If the employer has uh, not set a pattern of benefits that can be projected reliably to give rise to an obligation, there is no requirement to provide for the benefits. अभी क्या कहानी है भैया, अब बताओ, एक एम्प्लॉयर जो अपने एम्प्लॉय को बेनिफिट देता है, अब अगर सपोज कर लीजिए उसने रखा हुआ अपने सिस्टम में, मान लो बेटा चिमांशु ने अपनी कंपनी में रखा हुआ है कि जो एम्प्लॉय की शादी होगी उसको हम लोग वहां पर एक पर्टिकुलर बेनिफिट देंगे।
जो बेचारा सिंगल से डबल होगा उसको हम लोग क्या करेंगे, एक बेनिफिट देंगे। तो अब बताओ क्या इमा-, ये जो चिमांचू है एम्प्लॉयर, ये अपनी कंपनी में प्रोविजन फॉर एम्प्लॉय बेनिफिट्स बना सकता है? बना सकता है। बट अगर सपोज कर लो चिमांशु ने ऐसा कोई भी पैटर्न नहीं रखा हुआ, लैंग्वेज को समझो, चिमांशु ने अपनी कंपनी में कोई ऐसा पैटर्न नहीं रखा हुआ। चिमांशु कहता है ठीक है यार मेरे को मिसप्रिंट बहुत पसंद है, मतलब ये, ये इस बंदे की बात कर रहा हूं, मेरे को मिसप्रिंट बहुत पसंद, यार आप लोग तो भाई कहानी को कहां से, मतलब वो बोलता है मैं खाली इसकी ही सेवा करूंगा, मैं खाली इसको ही अचानक से लाख रुपए दूंगा, तो क्या ये इस लाख रुपए को, अ, इसकी प्रोविजन बना सकता अपनी किताबों में? नहीं, because it's not a regular pattern. So बच्चा ये चीजें दिमाग में रखनी है कि क्या हम लोग उसको अपनी लायबिलिटी कब मानेंगे और कब नहीं मानेंगे। इज दिस क्लियर एवरीवन? तो मैं उसको अपनी लायबिलिटी कब मानूंगा और कब नहीं मानूंगा ये डिपेंड करेगा कि मैं उसकी प्रोविजन जो है अगर मैं रेगुलर पैटर्न पे बनाता हूं तो मैं उसकी प्रोविजन बनाऊंगा, अगर मैं रेगुलर पैटर्न पे नहीं बनाता तो क्या मैं उसकी प्रोविजन बनाऊंगा? नहीं बनाऊंगा। बच्चों ये क्लियर है? ठीक है। सो याद रखना, हाउएवर, इस लाइन को पढ़े, however if the practice established by employer was that of consistent benefit, consistent लगातार benefit granted either as a part of union negotiations, मतलब हो सकता है कि उसकी कंपनी के एम्प्लॉय की यूनियन होगी, उन्होंने बोला भैया जो सिंगल से डबल होगा उसको तुझे पैसा देना पड़ेगा, हर दिवाली पे बोनस देना पड़ेगा, जा जो मर्जी कर ले, हर दिवाली पे बोनस देना है, हर फेस्टिवल पे, होली पे बोनस देना है भैया, ठीक है। तो भैया उस केस में वो उसका फिक्स्ड अमाउंट होगा, तो क्या वो उसकी प्रोविजन बना सकता है? यस। क्या वो उसको एम्प्लॉय बेनिफिट एएस 15 के अंदर दिखाएगा? यस। तो याद रखिएगा, otherwise that clearly establish a pattern. For example cost of living adjustment और फिक्स्ड रुपी इंक्रीज। कहने का मतलब कहता भैया जब इन्फ्लेशन बढ़ेगा, महंगाई बढ़ेगी, एम्प्लॉय की सैलरी में कुछ तुझे अलाउंस देना पड़ेगा। आप लोगों ने एक पैटर्न सुना होगा कभी जिंदगी में, टैक्स में सुना होगा, डियरनेस अलाउंस। आपको पता है इसको हिंदी में क्या बोलते हैं? डियरनेस अलाउंस को हिंदी में क्या बोला जाता है? एनीवन? महंगाई भत्ता। क्या बोलते हैं इसको? महंगाई भत्ता। कि भैया अगर तुम्हारी वहां पर फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए महंगाई बढ़ेगी तो हम तुम्हें सैलरी के साथ साथ एक अलग से अलाउंस देंगे, उसे क्या बोलते हैं भैया? महंगाई भत्ता। बात समझ में आ रही है? डियरनेस अलाउंस इंग्लिश में बोलते हैं इसको। तो बेटा ये मेरे लिए डियरनेस अलाउंस मेरे लिए एक एम्प्लॉय बेनिफिट है, हाँ जी। क्या मैं इसकी प्रोविजन बना सकता हूं किताबों में? हाँ जी। क्या मेरे लिए लायबिलिटी है? हाँ जी, क्योंकि मैंने एम्प्लॉय को पे करना है on the consistent pattern. Is this clear?
ओए डकनो, इज दिस क्लियर? सो याद रखना एम्प्लॉय बेनिफिट के अंदर याद रखिएगा अब हम लोग क्या-क्या चीजें इंक्लूड करते हैं, हमने इस बात को समझना है। एम्प्लॉय बेनिफिट के अंदर हम लोग चार चीजें इंक्लूड करते हैं जो मैंने आपको अच्छे से बता दी है। कौन कौन सी चार चीजें भैया? शॉर्ट टर्म बेनिफिट, जिसको आपको बताया था जो 12 महीने के अंदर अंदर पेबल होता है उसको हम शॉर्ट टर्म बेनिफिट बोलते हैं। याद रखना पोस्ट एम्प्लॉयमेंट बेनिफिट जो उसकी नौकरी छोड़ने के बाद मिलता है, जैसे gratuity, pension, provident fund, post employment medical care, बुढ़ापे की सेवा का जो खर्चा होता है। लॉन्ग टर्म एम्प्लॉय बेनिफिट, जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने बोला भैया जो आपके 12 महीने के बाद मिलते हैं, सपोज तुमने लॉन्ग सर्विस करी उसके बाद तुम्हें पैसा मिलता है, ठीक है, तो क्या होता है लॉन्ग टर्म एम्प्लॉय बेनिफिट्स। और एक होता है टर्मिनेशन, तुम्हें नौकरी से निकलने के बाद जो बेनिफिट मिलता है, बीआरएस, रिट्रेंचमेंट, जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल दिया। बच्चों इज दिस क्लियर? आवाज सी नहीं आ रही भाई? गुड, ठीक है। अब आ जाइए भाई साहब, तुम लोगों को समझना है ये एएस की एप्लीकेबिलिटी कब से हुई। देखो बेटा ये जो एएस है ये अप्लाई करना शुरू करा है अप्रैल 2006 से, और जितनी भी लेवल 1 एंटरप्राइजेस थी उन लोगों को लगा। अब बच्चों के मन में सवाल आएगा सर लेवल 1 एंटरप्राइजेस क्या होती है, देखता हूं किसको याद है। बेटा जब मैंने एकदम इस स्टार्टिंग में एएस इंट्रो का चैप्टर कराया था, मैंने 3 लेवल की एंटरप्राइज कराई थी। आय हाय कितना टर्नओवर था भैया, याद तो करो, भूल भाल गया होगा अब तक सारे बच्चों को। 50 करोड़, 50 या 500 था। देखो बच्चा एक सिंपल सी बात है, तुम लोग को अभी यहां पर लेवल 1 एंटरप्राइजेस याद नहीं होगा तो आप एक काम करो, अपनी पुस्तक में यहीं पे लिख लो साइड पे, लेवल 1 के फीचर क्या होते हैं। लेवल 1 वाली कौन सी होती है? जो लिस्टेड होती है इन रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज। मैं फिर से लिखवा देता हूं, वैसे तो मैंने बिल्कुल जब एएस स्टार्ट करा था तब बताया था। एएस इंट्रो की क्लास थी बेटा एक, एएस इंट्रो की, ठीक है, जो लिस्टेड होती है रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज में या अबाउट टू गेट लिस्टेड होती है। जो अबाउट टू गेट लिस्टेड मतलब जो लिस्टिंग प्रोसेस में होती है, मतलब या तो जो रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड होती है या वो लिस्टिंग के प्रोसेस में होती है, ठीक है। याद रखना जितने भी बैंक्स होते हैं, जिसको हम कहते हैं इंक्लूडिंग कोऑपरेटिव बैंक्स, भाई साहब जितने भी बैंक्स होते हैं ये भी लेवल 1 एंटरप्राइज के अंदर आते हैं। जितनी भी एफआईज होती हैं, एफआई का फुल फॉर्म पता है आप लोग को? फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन। जितनी भी एफआईज होती हैं सारी की सारी आ जाती हैं। जितनी भी इंश्योरेंस कंपनीज होती हैं ये भी लेवल 1 एंटरप्राइजेस में आती हैं। जितनी भी इंश्योरेंस कंपनीज होती हैं ये भी सारी लेवल 1 एंटरप्राइजेस में आती हैं। नंबर 6, जिनका टर्नओवर 50 करोड़ से ऊपर होता है।
जिनका टर्नओवर 50 करोड़ से ऊपर होता है, याद रखिएगा। अच्छा एक पॉइंट और था, देखूं किसी को याद है, किसी ने बच्चों ने करा हुआ ढक्कन पढ़ा हुआ एएस इंट्रो, भूल भाल गया, फिटे मुंह, गलत। जिसके पब्लिक डिपॉजिट 10 करोड़ के ऊपर हो, याद आया पब्लिक डिपॉजिट। ये कंपनीज जो होती हैं भैया याद रखना, ये पब्लिक डिपॉजिट भी ले सकती हैं। तो जिनके पब्लिक डिपॉजिट, अगर तुमने पब्लिक से पैसा लिया है डिपॉजिट के तौर पे, बेटा बैंक से है ना, तो बैंक करता क्या है, बैंक पब्लिक से डिपॉजिट ही लेता है। तो जिनके पब्लिक डिपॉजिट 10 करोड़ के ऊपर हो, ये सब लेवल 1 एंटरप्राइजेस की कैटेगरी में चली जाती हैं। तो याद रखना आमतौर पे ऐसी कंपनीज के लिए ये एएस 15 एप्लीकेबल होता ही होता है, क्योंकि इनमें आमतौर पे 50 या उससे ज्यादा एम्प्लॉइज होते ही हैं। बड़ी-बड़ी कंपनीज है ना, तो इनमें आमतौर पे 50 या उससे ज्यादा एम्प्लॉइज डेफिनेटली होते हैं। हाँ जी, तो आप ये कह सकते हो कि दिस एएस इज एप्लीकेबल, आप सिंपल भाषा में बेटा ये कह सकते हो कि this AS is applicable to all listed companies or about to get listed companies or banks or financial institutions or insurance companies और टर्नओवर जिसका 50 करोड़ के ऊपर हो और जिसका पब्लिक डिपॉजिट 10 करोड़ से ज्यादा हो, और आमतौर पे इसमें एम्प्लॉइज 50 से ज्यादा होते हैं। इज दिस क्लियर एवरीवन? ठीक है जी। और ये 2006 के बाद से लगना शुरू हुआ। बढ़िया, थोड़ा एक्चुअली ये पॉइंट्स क्यों बता रहा हूं, क्योंकि ये एमसीक्यू में पूछ सकता है, ये एएस कब से लगना शुरू हुआ, नीचे 4 डेट्स दे देगा तो आपको डेट्स याद रखनी पड़ेंगी। सर ऐसे हर एएस की डेट्स याद रखनी पड़ेंगी। हाँ जी, याद रखिएगा जो एएस रिवाइज्ड हुए हैं रिसेंटली 2004, 2005, 2006 के ऑनवर्ड्स, उनकी डेट्स आपको याद रखनी पड़ेगी। ओके, अब सर एक बात बताइए, एम्प्लॉय बेनिफिट का मतलब, अरे यार एम्प्लॉय बेनिफिट एक बहुत ही वाइड टर्म है। देखो मैंने आपको बताया था इंडिकेटर्स, ठीक है, मैंने क्या बताया था, एम्प्लॉय का कोई डेफिनेशन नहीं है, बट वो एम्प्लॉय बेनिफिट एक बहुत ही वाइड टर्म है, कहता है एम्प्लॉय का मतलब सब कुछ। अब एम्प्लॉय का मतलब उसमें ये इंडिकेटर्स हैं, ये हम लोग ऑलरेडी समरी नोट से कर चुके हैं, इसको समझिएगा भाई, मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, इसको हम लोग समरी नोट्स में ऑलरेडी कर चुके हैं। क्या एम्प्लॉय के लिए इंडिकेटर मैंने आपको 8 पॉइंट बोले थे, याद करो, ठीक है, तो ये सारे वो इंडिकेटर्स हैं। बच्चों इज दिस क्लियर? आवाज सी नहीं आ रही भाई? वेरी गुड। अब इसी जोश के साथ आगे बढ़ते हुए मैंने आपको क्या बोला था, 4 तरह के बेनिफिट होते हैं।
याद है आपको क्या बोला था भाई? चार तरह के बेनिफिट होते हैं। कौन कौन से चार प्रकार के बेनिफिट होते हैं? नंबर वन बताइए शॉर्ट टर्म, दूसरा लॉन्ग टर्म, पोस्ट एम्प्लॉयमेंट और टर्मिनल, ठीक है जी, या टर्मिनेशन बेनिफिट। अब हम एक एक करके सारे बेनिफिट का डिटेल करेंगे। जब मैंने आपको शॉर्ट टर्म बताया था तो मैंने आपको शॉर्ट टर्म के बारे में डिटेल बताई थी, याद आया पांचवा पॉइंट? अब हम लोग ये डिटेल करने जा रहे हैं, ठीक है, समझते जाइएगा भैया। तो हम लोग अब इस डिटेल को करेंगे। शॉर्ट टर्म बेनिफिट हमारे पास क्या-क्या होता है। देखो शॉर्ट टर्म बेसिकली क्या होता है, आमतौर पे ये वो बेनिफिट्स होते हैं जो पेबल होते हैं within 12 months after the end of the period in which the services is rendered. अर्थात जिस पीरियड पे आपने सर्विसेज दे दी उस सर्विसेज से अगले 12 महीने के अंदर अंदर, फॉर एग्जाम्पल मैंने अगर अप्रैल के महीने में आपके लिए काम करा तो अगले साल अप्रैल के पहले पहले मुझे वो बेनिफिट मिलना चाहिए, ठीक है। एक बात याद रखना, शॉर्ट टर्म में थोड़ा एडवांटेज होता है, क्यों? बिकॉज इनकी कैलकुलेशंस बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड होती हैं, इसमें कोई प्रेजेंट वैल्यू आपको नहीं लगानी पड़ती। कहने का मतलब नो एक्चुरियल एजम्पशंस। एक्चुरियल एजम्पशंस जो होती हैं जो प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर के बेसिस पे लगानी पड़ती हैं। प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर के जो फंडे होते हैं that is applicable only in long term, not in short term. Is this clear? ठीक है, सो ये बच्चा याद रखना, शॉर्ट टर्म बेनिफिट्स के अंदर हम लोग को कोई भी एक्चुरियल एजम्पशंस, मतलब इसमें प्रेजेंट वैल्यू का कोई फंडा नहीं आएगा। शॉर्ट टर्म एम्प्लॉय बेनिफिट्स को हम लोग चार कैटेगरीज में बांटते हैं। कौन कौन सा? रेगुलर बेनिफिट जो आपको हर बार मिलना है, वेजेस, सैलरी तुम्हारा बेनिफिट है, ये सर बेनिफिट है, हर बार मिलना है, हाँ जी सर हर बार मिलना है। तो भैया तुम्हारा जो रेगुलर बेनिफिट पे तुम्हारे पास आएगा कौन कौन सा? तुम्हारी वेजेस हो गई, तुम्हारी सैलरी हो गई, तुम्हारा हर बार मिलेगा वो सारा, ठीक है। जो तुम्हारे शॉर्ट टर्म कंपनसेटेड एब्सेंसेस होंगे, फॉर एग्जाम्पल तुम छुट्टी पे जाओ, ठीक है, तुम छुट्टी पे जाओ, मान लो भैया फॉर एग्जाम्पल सरीन साहब छुट्टी पे गए, क्यों भैया प्रेग्नेंट हो गए, सॉरी मतलब मिसेस सरीन प्रेग्नेंट हो गई, सॉरी स्लिप ऑफ टंग, तो भैया मैटरनिटी लीव जिसको बोलते हैं, ठीक है, ओ यार मतलब मिसेस सरीन प्रेग्नेंट हो गई, उसके लिए उसने छुट्टी ली, तो वो क्या हो गया भैया मैटरनिटी लीव पे चला गया। तो सारे बच्चे बेटा ये सब याद रखिएगा, ये सब क्या होता है, short term compensated absences, right. जैसे बंदा बीमार पड़ गया, छुट्टी पे गया, तो इन सब की छुट्टी के भी पैसे आपको मिलते हैं। इज दिस क्लियर एवरीवन?
ठीक है। प्रॉफिट शेयरिंग बोनस प्लान, इसमें क्या होता है, इंप्लॉय को बोलते हैं भैया तू टेंशन मत ले, तेरे को अच्छा काम करेगा तेरे को हम अपने बिजनेस में रखेंगे और अपना प्रॉफिट का भी शेयर देंगे और तुझे हर दिवाली पे बोनस देंगे, जा ऐश कर, तू अच्छा काम करके दिखा। नॉन मॉनेटरी बेनिफिट, भैया तेरे को हम गाड़ी देंगे, तेरे को हम वहां पर पूरा इलाज देंगे, खर्चा देंगे, ठीक है, आराम से घूम। तो मतलब ऐसे जो बेनिफिट्स होते हैं ये जनरली कौन से होते हैं, शॉर्ट टर्म बेनिफिट। अब जैसा मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया कि शॉर्ट टर्म बेनिफिट को भी हम लोग बेटा आगे दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, एक्यूमुलेटिंग, नॉन अपना एक्यूमुलेटिंग, नॉन वेस्टिंग, वेस्टिंग। तो ये बेसिकली क्या होता है, सॉरी, ये बेसिकली क्या होता है, हम ये क्या आ गया भैया, ये हम लोग यहां पर शुरू करेंगे। अब सुनिए, जितने भी शॉर्ट टर्म बेनिफिट्स होते हैं, जितने भी शॉर्ट टर्म बेनिफिट्स होते हैं सारे के सारे याद रखिएगा, वो कहता है, ये स्टैंडर्ड कहता है कि भैया सारे शॉर्ट टर्म बेनिफिट्स जो होते हैं ना वहां पर, वो जनरली उसको हम किताबों में रिकॉग्नाइज करते हैं और जनरली इसको हम लोग क्या मानते हैं, एक्सपेंस की तरह ट्रीट करते हैं। याद रखना, इसको हम लोग हमेशा क्या मानते हैं, एक्सपेंस की तरह ट्रीट करते हैं और इसमें कोई भी डिस्काउंटिंग रेट नहीं लगाना पड़ता, इसलिए कहते हैं द अनडिस्काउंटेड अमाउंट। वर्ड क्या यूज किया जाता है, अनडिस्काउंटेड अमाउंट, मतलब प्रेजेंट वैल्यू का पंगा नहीं होता है इसमें। आप चाहे तो ऐसे लिख सकते हो, प्रेजेंट वैल्यू का पंगा नहीं होता है, मतलब इसमें कोई भी आपके पास प्रेजेंट वैल्यू का पंगा नहीं होता है। इज दिस क्लियर एवरीवन? क्योंकि शॉर्ट टर्म में मैंने आपको बताया एक्चुरियल एजम्पशन नहीं लगती है, ठीक है। अच्छा, इसमें एक चीज रखिएगा, जो तुम्हारा खर्चा होता है और जो तुमने कैश पेमेंट्स करी होती है उसमें डिफरेंस होगा, उसको लायबिलिटी मान लेते हैं या एसेट मान लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल सपोज कर लीजिए जो तुम्हारा एक्सपेंस है, एक्सपेंस सपोज कर लो भैया तुम्हारा एक लाख का है और तुमने अभी पे करा है सिर्फ सत्तर हजार, तो बाकी तीस हजार और देना है तुमने, वो तुम्हारी क्या हो गई, लायबिलिटी। अब जैसे छोटा सा एग्जाम्पल देखो बेटा, तुमने क्या करा बेटा, सैलरी दो करोड़ की तुम्हारा टोटल एक्सपेंस है, तुमने एक्चुअली में पे करी एक करोड़ नब्बे लाख, तो दस लाख तुम्हारी क्या हो गई, liability. Is this clear everyone? ठीक है। अच्छा, फिर हम छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं भैया, शॉर्ट टर्म कंपनसेटेड एब्सेंसीज जो होते हैं भाई, ये हमारे पास आगे चल के दो कैटेगरीज में जाते हैं। एक होता है एक्यूमुलेटिंग। अच्छा बताओ, एक्यूमुलेटिंग बड़ा सिंपल सा फंडा है। अब एक्यूमुलेटिंग मतलब क्या हो गया भैया, छुट्टियां तेरे को इस साल मिली हैं, तूने अगर नहीं ली तो अगले साल कैरी फॉरवर्ड कर ले। तो याद रखना इसके अंदर कहते हैं अगर करंट पीरियड का इंटाइटलमेंट आपने यूज नहीं करा तो उसको हम लोग कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं, ठीक है। मैंने आपको इसका एग्जाम्पल दे दिया था।
अब वेस्टिंग क्या होता है? अगर सपोज कर लो वहां पर एम्प्लॉइज को कैश पेमेंट मिल जाता है अनयूज्ड लीव के लिए। बेटा पॉइंट समझ में आ रहा है? अगर एम्प्लॉइज को कैश पेमेंट मिल जाता है फॉर अनयूज्ड लीव, ये लाइन पढ़ रहे हो आप लोग कि एम्प्लॉइज को हम लोग क्या देते हैं भैया, कैश पेमेंट दे देते हैं for unused leave. Non vesting में क्या होता है, एम्प्लॉइज को हम लोग कहते हैं भैया पैसा नहीं देंगे, छुट्टी तो छुट्टी ले ले। बच्चों ये बात समझ में आ रही है बेटा, ये क्लियर है? गुड। हम छोटा सा एक एग्जाम्पल लेते हैं जो तुम लोग को मार्क करा दिया भैया, एग्जाम्पल के साथ सुनना। An enterprise has 100 employees who are entitled to each 5 working days of leave in a year. देखो 100 एम्प्लॉइज हैं और उनको बोला कि तुम लोग को बेटा साल की 5 छुट्टियां। अनयूज्ड लीव को हम कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं एक कैलेंडर ईयर में। मतलब कौन सा हो गया बेटा जो कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं, कौन सा हो गया ये? एक्यूमुलेटिंग। ठीक है। The leave is taken first out of current year. Current year की पहले लीव खत्म करनी है, फिर तुम अगले साल की लीव को ब्रॉड फॉरवर्ड कर सकते हो। थर्टी फर्स्ट दिसंबर को average unused entitlement 2 days per employee है। मतलब एम्प्लॉइज को 5 दिन की छुट्टी दी थी और एवरेज 2 दिन की छुट्टी उनकी अभी भी लेफ्ट ओवर है और 3 दिन की छुट्टी उन्होंने यूटिलाइज कर ली है। ये आपकी अनयूटिलाइज्ड वाली छुट्टी है। Is this clear? Unused. Enterprise expect करता है कि भैया पास्ट एक्सपीरियंस से 92 एम्प्लॉइज जो है will take no more than 5 days of leave in 2005। मतलब जो अराउंड 92 एम्प्लॉइज हैं वो तो अपने 5 दिन की छुट्टी पूरी खत्म कर गए, बट जो 8 एम्प्लॉइज हैं, 8 एम्प्लॉइज, उन्होंने क्या करा, उन्होंने वहां पर सिर्फ सिक्स एंड हाफ डेज की छुट्टी ली। कितने दिन की ली? मतलब उनका 1.5 दिन रह गया बेटा, भैया 1.5 दिन रह गया कैरी फॉरवर्ड करने वाला। अच्छा, 8 एम्प्लॉइज का 1.5 दिन, आप मुझे बताओ टोटल कितने दिन हमने कैरी फॉरवर्ड कर रहे हैं? 12 डेज। बच्चा ये क्लियर है? 12 दिन, 12 डेज हम लोगों ने 12 डेज को कैरी फॉरवर्ड करना है। सबको समझ में आ गया कैसे? 1.5 दिन के हिसाब से, ठीक है। सो कहने का मतलब एंटरप्राइज को एडिशनल 12 दिन का छुट्टी अगले साल देना पड़ेगा 8 एम्प्लॉइज को। हाँ जी, ये क्लियर है। अब यहां पर 12 दिन की छुट्टी हम अपनी किताबों में लायबिलिटी दिखाएंगे। क्या दिखाएंगे? लायबिलिटी, क्योंकि हमने ये एम्प्लॉय को अगले साल देनी है। बेटा बात समझ में आ गई? I can't hear.
अब नॉन एक्यूमुलेटिंग कौन सी होती है? देखो जैसे फॉर एग्जांपल मैंने बताया मैटरनिटी लीव, भैया अब मुझे बताओ उसको हम आगे थोड़ी दे देंगे, उसको बोलेंगे भैया मान लो कोई लेडी इस साल प्रेग्नेंट है, ठीक है, उसको क्या बोलेंगे, भाई तू एक काम कर अगले साल दोबारा प्रेग्नेंट होगी छुट्टी तेरी कैरी फॉरवर्ड कर देंगे। ऐसा होगा भाई? नहीं ना। जैसे फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल बड़ा अच्छा याद आ गया मुझे, मान लीजिए बेटा मिसप्रिंट की शादी हो गई, एग्जाम्पल याद आ गया बड़ा अच्छा। अच्छा अब अगर शादी के बाद सपोज कर लीजिए एक प्यारा सा यहां पर एक प्रिंट हो गया, ठीक है, मान लीजिए एक छोटा सा यहां पर उनका प्रिंट हो गया, उसका नाम रखा बेटा लवली, राइट। अब मुझे बताइए कि क्या जो इनकी वाइफ है, जो इनकी मिसेज है, इनको क्या चिमांशु भैया वहां पर आप खुद सोचिए मैटरनिटी लीव एक ही बार देंगे? भैया मैटरनिटी लीव एक ही बार देंगे? मेरा कहने का मतलब ये ऐसी लीव होती जो एक्यूमुलेट नहीं हो सकती। हाँ जी,
उसको मैटरनिटी लीव।
नहीं नहीं बेटा, मान लीजिए आपकी उसकी जो वाइफ है, मान लीजिए वो आपकी प्रेग्नेंट है, ठीक है, और उसकी जो वाइफ है मान लीजिए वो आपके पास काम करती है, हाँ वो भी काम कर रही है, तो अब अगर सपोज उसकी वाइफ भी आपके लिए एम्प्लॉय है, बात समझ में आ रही है, तो बेटा आप मुझे बताइए आप मैटरनिटी लीव एक ही बार देंगे ना बच्चा? मैं ये कहना चाहता हूं कि maternity leave generally carry forward नहीं हो सकती या एक्यूमुलेट नहीं हो सकती। तुम ये नहीं कह सकते कि मैं इसको अगले साल दोबारा ले लूंगा, राइट। सो बच्चे याद रखिएगा, इसीलिए इसको बोलते हैं नॉन एक्यूमुलेटिंग। बेटा बात समझ में आ रही है? सो सिंपल भाषा में non accumulating compensated absences do not carry forward and are not directly linked to the services rendered by the employees in the past, याद रखिएगा। तो इसीलिए हम लोग नॉन एक्यूमुलेटिंग को कभी भी किताबों में लायबिलिटी नहीं दिखाते। अब मैं तुम्हें छोटा सा एग्जाम्पल देता हूं। मैंने पिछला एग्जाम्पल दिया, उसमें मैंने 12 दिन की लीव को अपनी लायबिलिटी दिखाया, क्योंकि मुझे पता है इसको कैरी फॉरवर्ड करना है। एम्प्लॉयर का पॉइंट ऑफ व्यू सोचो, एम्प्लॉयर ने आगे 12 दिन की लीव को कैरी फॉरवर्ड करना है, तो उसने क्या करा, उसको एज अ लायबिलिटी किताबों में दिखा दिया। अब मुझे पता है नॉन एक्यूमुलेटिंग मुझे कैरी फॉरवर्ड करना ही नहीं है, याद रखना। तो जब अगर मुझे कैरी फॉरवर्ड नहीं करना तो क्या मैं किताबों में कभी इसकी लायबिलिटी दिखाऊंगा? नहीं। जब ये लीव होगी, इसको जो मेरा इसका खर्चा लगेगा, खर्चा मैं उस टाइम पे दिखा दूंगा। पर जब मैंने इसको कैरी फॉरवर्ड आगे करना ही नहीं है तो क्या ये कभी मेरी लायबिलिटी आ सकती है? नहीं। तो यही आपको पढ़ना है, enterprise recognizes no liability और expense until the time of absence. तो जब वो छुट्टी लेगी, याद रखना, तभी वो जो कॉस्ट होगी वही आपकी एज अ लायबिलिटी या expense, sorry as a expense वहां पर बुक में दिखाई जाएगी।
हाँ जी बच्चा, नॉन एक्यूमुलेटिंग इज क्लियर। हम एक काम करते हैं, हम नॉन एक्यूमुलेटिंग जो है यहां तक एक बार फटाफट से पूरी लाइंस को गो थ्रू कर लीजिए। तुम लोग को कोई भी प्रॉब्लम है तो बताइए, वरना मैं आपको नेक्स्ट प्लान पे लेकर आता हूं। अगर तुम चेक करोगे, मैंने तुम लोग को अभी तक ये सब चीजें बता दी हैं। मैंने शॉर्ट टर्म एब्सेंसी एक्सप्लेन कर दिया है, ठीक है, इसके अंदर accumulating, non accumulating, vesting, non vesting सारा एक्सप्लेन कर दिया है। अब मैं करूंगा प्रॉफिट शेयरिंग बोनस प्लान्स। बेटा जल्दी से तुम्हें एक मिनट का समय दे रहा हूं, फटाफट से गो थ्रू करिए, इन लाइंस को पढ़ लो, कोई डाउट है तो बताओ। हाँ जी बच्चा, इज दिस डन? ठीक है, अब बच्चा इसमें ना एक छोटा सा एक्सेप्शन आता है जो आपको समझ में आना चाहिए। एक्सेप्शन क्या है? कहता है भैया स्मॉल और medium size companies, micro small and medium size enterprises जो लेवल फोर, थ्री, टू सारी जो आती हैं, may not comply with short term absencees to the extent they deal with the recognition and measurement of absencees which are non vesting. मतलब सिंपल सी भाषा में आपसे बात करें तो आमतौर पे बेटा ये जितने भी हम लोग पर रूल्स पढ़ रहे हैं वेस्टिंग नॉन वेस्टिंग के, ये आमतौर पे स्मॉल और मीडियम साइज कंपनीज और माइक्रो और स्मॉल एंटरप्राइजेस के लिए लागू नहीं होती। सिंपल सी भाषा में बात करें तो बेटा इज दिस क्लियर? ठीक है, वैसे भी आपको पता है ये जो इन सारे एएस हैं ये बिग कंपनीज के लिए वैलिड होते हैं जिसके एम्प्लॉइज पचास से ज्यादा होते हैं। तो स्मॉल और medium size micro small enterprises के लिए कई बार ये एएस लागू नहीं होता बिकॉज इसमें एम्प्लॉइज भी कम होते हैं।
Is this clear everyone? ठीक है जी, ठीक है जी। तो अच्छा, अब यहां पर आपके पास अगला पॉइंट आता है जिसको हम बोलते हैं profit sharing and bonus plans. अब ये क्या कहानी है profit sharing and bonus plans? जैसा मैंने आपको बताया, कई बार हम एम्प्लॉइज को हम एक्स्ट्रा बेनिफिट देते हैं, उसको बोलते हैं भैया देख एक काम करते हैं, हम ना वहां पर तेरे को प्रॉफिट भी देंगे साथ में बोनस भी देंगे। तो अब मुझे एक बात बताइए, ये जो हमारे पास प्रॉफिट हम दे रहे हैं, बोनस दे रहे हैं, ये ऑब्वियसली होता क्या है, हमारे लिए खर्चा है, ठीक है, हमारे लिए खर्चा है। अब इस खर्चे को हम लोग अपनी किताबों में तब दिखाते हैं अगर मेरी वो प्रेजेंट ऑब्लिगेशन है। क्यों? बिकॉज अगर एम्प्लॉय ने अच्छा काम करा तो मैंने एम्प्लॉय को वादा करा हुआ भैया तुझे बोनस दूंगा, तो पास्ट इवेंट मतलब एम्प्लॉय ने अच्छा काम करा, उसको वादा करा कि भैया आज तूने अच्छा काम करा तो तुझे इसके बदले क्या दूंगा मैं, बोनस दूंगा। Is this clear everyone? ठीक है, तो ये बेसिकली क्या है, ये मेरी प्रेजेंट ऑब्लिगेशन है in respect of my past events, number one. Number two क्या है कि भैया मैं इसका एस्टिमेट कर सकता हूं, ऑब्वियसली इसकी कैलकुलेशंस कर सकता हूं, तभी इसको किताबों में दिखाऊंगा। तो याद रखना इसकी कैलकुलेशंस कैसे कर सकते हैं वो मैं आपको एक छोटे से एग्जाम्पल के साथ बताता हूं। अब इस पे आ जाइए। एक प्रॉफिट शेयरिंग प्लान कंपनी को कहता है कि आपको अपने नेट प्रॉफिट का अपने एम्प्लॉइज को एक स्पेसिफाइड पोर्शन देना है, ठीक है। If no employees leave during the year, the total profit sharing payment for the year will be 3% of net profit. Enterprise estimate करता है staff turnover will reduce the payments to 2.5% of net profit. मतलब अब अगर सपोज कर लीजिए एक कंपनी ने प्लान करा कि भैया हम लोग एम्प्लॉइज को उनकी छुट्टी ना लेने पे बेनिफिट देंगे, तुम छुट्टी मत लो हम तुम्हें बेनिफिट देंगे, हम तुम्हें एवरेज बेनिफिट कितना कमिट करते हैं कि भैया तुम लोग का 3% तुम्हें नेट प्रॉफिट का दिया जाएगा अगर तुम छुट्टी नहीं लोगे तो। आर यू अंडरस्टैंडिंग? अगर मतलब कोई एम्प्लॉइज छोड़ता भी नहीं है, कोई एम्प्लॉइज छोड़ के नहीं जाता, ठीक है, तो मान लीजिए सारे एम्प्लॉइज रहते हैं, हमने उनको वादा करा हुआ है कि भैया तुम नौकरी भी नहीं छोड़ रहे, तुम अच्छे से काम कर रहे हो, हम तुम्हें एवरेज 3% ऑफ नेट प्रॉफिट का देंगे। बट कंपनी को अंदाजा लगता है कि यार कुछ बंदे तो काम छोड़ के चले ही जाएंगे, ठीक है, तो भैया हो सकता है कि कुछ बंदे काम छोड़ के चले जाएंगे। अब मेरे को देखो ये तो नहीं होता कि मेरे पास सारे एम्प्लॉइज पूरा साल ही टिक के काम करते हैं। हो सकता है भैया मान लीजिए मेरे पास 1 2 3 4 और 5 एम्प्लॉइज हैं, तो मैंने सोचा था अगर ये इनमें से कोई काम नहीं छोड़ेगा तो मैं 3% ऑफ नेट प्रॉफिट का मुझे क्या देना पड़ेगा उनको, बोनस या प्रॉफिट शेयरिंग प्लान। पर मुझे अंदाजा है कि भैया हो सकता है ये बंदा और ये बंदा काम छोड़ के चले जाएं, तो मुझे एवरेज क्या देना पड़ता है, ढाई percent of net profit. Possible है बेटा, स्टाफ टर्नओवर समझते हो, टर्नओवर कुछ छोड़ के चले गए, उसके बदले कुछ नया आया, तो मुझे हो सकता है कि एवरेज मुझे ढाई परसेंट ऑफ नेट प्रॉफिट तो देना ही पड़ेगा। तो मुझे ढाई परसेंट ऑफ नेट प्रॉफिट को अपनी किताबों में एज अ लायबिलिटी दिखा देना चाहिए। Is this clear everyone? ठीक है, तो बेटा यही बात समझ में आना, enterprise recognise the liability and expense as ढाई परसेंट ऑफ नेट प्रॉफिट। तो इसका मतलब क्या हुआ कि हम लोग अपनी किताबों में बोनस प्लान को एक खर्चा या लायबिलिटी तब दिखाते जब उसका हम एक रिलायबल एस्टिमेट कर सकते हैं। तो यही वो सेकंड कंडीशन थी कि आप उसका एक रिलायबल एस्टिमेट कर सकते हो। हाँ जी, क्या ये क्लियर है? ठीक है, इलस्ट्रेशन 4 पर आइए। Whether an entitlement to earned leave which can be carried forward to future period is a short-term employee benefit or long-term employee benefit. Very good point. अब एक प्रॉब्लम आती है कि मान लीजिए अगर कोई लीव मेरी अगले साल कैरी फॉरवर्ड हो जाती है, अब भैया अगले साल कैरी फॉरवर्ड हो गई तो वो 12 महीने से ऊपर चला गया, और अभी तो सर आपने बोला 12 महीने के नीचे वाला तो शॉर्ट टर्म होता है और 12 महीने के ऊपर वाला क्या होता है, लॉन्ग टर्म। तो कहता है भैया मान ले कोई लीव अगर तूने कैरी फॉरवर्ड कर ली तो क्या ये तेरे लिए शॉर्ट टर्म है या तेरे लिए क्या है वो लॉन्ग टर्म। अब मुझे ये जज करना है कि वो जो लीव मैं कैरी फॉरवर्ड कर रहा हूं क्या वो मेरे लिए शॉर्ट टर्म है कि मेरे लिए क्या है वो लॉन्ग टर्म। अब मुझे वो जज करना है। देखो यहां पर क्या लिखा है, बहुत अच्छे से पॉइंट को समझना। It defines short term benefits as employee benefits which falls due wholly within 12 months. ठीक है, तो शॉर्ट टर्म बेनिफिट्स वो होते हैं जिसके अंदर शॉर्ट टर्म कंपनसेटेड एब्सेंसीज भी आती है। अच्छा, अब यहां पर कहता है बेटा फॉल्स ड्यू। फॉल्स ड्यू का मतलब क्या होता है कि जो 12 महीने के अंदर अंदर आ जाता है सारा का सारा। अब इसमें प्रॉब्लम क्या है, where the in other words where employees are entitled to earn leave which can be carried forward to future periods, the benefit would be short-term benefit provided the employee is entitled to either in cash or utilize the benefit during the 12 months after the end of the period where the employee becomes entitled to leave and is also expected to utilize the leave. इस लाइन को मार्क कर लीजिए। सर ये कहना क्या चाहता है, मैं ना आपको इसको एग्जाम्पल दे के बताता हूं। यहां पर ना इसको एरो बना के इसका एग्जाम्पल लिख लो। मान लो बेटा फॉर एग्जाम्पल एक एम्प्लॉय की अकाउंटिंग होती है ईयर 2023 जनवरी से लेकर दिसंबर 2023 तक, ठीक है। मान लीजिए भैया एम्प्लॉय को इसमें से सितंबर के 30 दिन की लीव मिलती थी, सितंबर से 30 दिन की लीव मिलती थी, राइट। अब एम्प्लॉय ने क्या करा, एम्प्लॉय ने ये लीव जो है नहीं ली। एम्प्लॉय ने बोला आप एक काम करो, ये लीव आप मुझे इनकैश कर दो, ठीक है। तो ये 30 दिन सितंबर के कौन से थे, 2023 के। तो कहता है अगर 2024 सितंबर तक ये पैसे या तो आपने उसको दे दिए, ठीक है, या उसने सितंबर 2024 के पहले पहले छुट्टियाँ और ज्यादा ले ली, मतलब कैरी फॉरवर्ड कर ली अगले साल, तो ये कितना पीरियड है बेटा, 12 महीने का। तो 12 महीने कहाँ से काउंट करने हैं, जिस साल उसको वो छुट्टी मिलनी थी वहाँ से 12 महीने। बात समझ में आ रहा है? तो बच्चे याद रखेंगे, ये पढ़िए, 12 months after the end of the period when the employee became entitled to the leave. बच्चा बात समझ में आ रही है? तो मान लो जब उसको छुट्टी मिलनी थी, मतलब 2023 की छुट्टी वो मैक्सिमम कितने तक कैरी फॉरवर्ड कर सकता है, 2024 तक। तो अगर वो इतने में एडजस्ट कर लेता है तो वो कौन सी है, शॉर्ट टर्म। वो क्या है बेटा, शॉर्ट टर्म। अब आगे पढ़िएगा, अब इसमें क्या है, जैसे फॉर एग्जाम्पल एक बहुत अच्छा पैराग्राफ है ये वाला, it is a very good paragraph, ध्यान से मेरी बात को समझिएगा। Where there are restrictions और इनकैशमेंट और availment, clearly the compensated absences is not fallen due and the benefit of compensated absence is more likely to be a long term benefit. Sir ये क्या होता है? फॉर एग्जाम्पल मैं तुम्हें एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ, ठीक है। आपको मैं पहले अपना एग्जाम्पल देता हूँ फिर बुक का पढ़ाता हूँ। फॉर एग्जाम्पल 2023 में ना उसको हमने बोला कि तू 30 दिन की तेरे को छुट्टी देंगे, बट एक रूल है। रूल क्या है कि अगर तू कैरी फॉरवर्ड करेगा ना तो तू कैरी फॉरवर्ड सिर्फ 15 दिन कर सकता है अगले साल, उसके 15 दिन तू कैरी फॉरवर्ड कर सकता है 2025 में। मतलब तू एक साथ तीस तीन छुट्टी नहीं लेगा अगले साल, तू इस साल के 30 दिन और पिछले साल के कैरी फॉरवर्ड कर सकता है 15 दिन। तो इस साल तू कितनी ले सकता है मैक्सिमम? अच्छा, फिर इस साल के 30 दिन और पिछले साल के 15 दिन, ठीक है। तो मतलब एक रिस्ट्रिक्शन डाल दी, यहाँ पर क्या आ गई बेटा, रिस्ट्रिक्शन। अब ये रिस्ट्रिक्शन की वजह से क्या हो गया कि भैया ये जो 30 दिन की छुट्टी थी ये कैरी फॉरवर्ड होके 2 साल आगे चली गई। तो ये पीरियड बेटा 12 मंथ से ज्यादा नहीं हो गया? हाँ जी बच्चों, क्या ये कहानी समझ में आई है? तो ऐसे केस में, रिस्ट्रिक्शन के केस में बच्चा वो क्या बन जाता है, लॉन्ग टर्म बेनिफिट। तो बच्चा याद रखना, जो लीव का पंगा होता है, ये एग्जाम्पल नोट कर लो सारे बच्चे उसी पैराग्राफ को मार्क करके। ये जो पैराग्राफ बच्चा मैंने आपको यहां पर लाइन मार्क करी है ये वाली, इस पैराग्राफ के आसपास ही 6.11 पेज पर ये वाला एग्जाम्पल नोट कर लीजिए। तो मेरा कहने का मतलब ये हो गया कि अगर तुम लोग लीव को आगे एक साल और कैरी फॉरवर्ड कर लेते हो तो बच्चा वो ऑटोमेटिकली क्या बन जाता है तुम्हारा लॉन्ग टर्म बेनिफिट। तो कई बार क्या होता है, रिस्ट्रिक्शन आ जाती है। तो भैया रिस्ट्रिक्शन आने की वजह से तुम्हारी जो लीव होती है वो बियॉन्ड 12 मंथ्स चली जाती है, याद रखना, तो वो ऑटोमेटिकली क्या बन जाती है तुम्हारे लिए लॉन्ग टर्म। बच्चों इज दिस क्लियर? यार तुम लोग का जोश कहां गया? क्लियर है? इतनी जल्दी थक गए? तो सिर्फ 2 घंटे हुए हैं बच्चा,
टू थाउजेंड थर्टी
वो तो उस साल की मिलनी मिलनी है।
अगर उसमें भी से उसकी टेन बच जाए दो हज़ार पच्चीस में जाएगी।
हाँ तो वो आगे 2 साल और कैरी फॉरवर्ड करते जाए, मान लो 10 बच जाए, उसका रूल है कि अगले साल तो खाली 15 तक कैरी फॉरवर्ड कर सकता है, 15 तक तो 15 से कम तो कर ही सकता है ना।
पंद्रह तो उससे पीछे वाली भी तो आ गई है ना। पंद्रह दो हज़ार तेईस वाली आ तो गई।
हाँ तो वो आगे चली गई ना बेटा,
दो हज़ार तेईस वाली तो जो पंद्रह है वो दो हज़ार पच्चीस में आ गई।
एग्रीड।
ठीक है, और जो
अच्छा आप कह रहे हो 30 की भी अगले कैरी फॉरवर्ड हो जाए,
तीस वाली जो दस बची वो दो हज़ार पंद्रह पच्चीस में ऐड होएगी कि छब्बीस में ऐड?
नहीं फिर आगे 26 पे चली जाएगी फिर वो। मतलब रूल क्या, अगर सपोज कर लो तुम कैरी फॉरवर्ड 15 के ऊपर नहीं कर सकते, मान लो रिस्ट्रिक्शन आ गई, ठीक है, तो तुम चाहे वो 2025 की हो या 2024 की हो, तुम कैरी फॉरवर्ड 15 के ऊपर कर नहीं सकोगे। हाँ जी भाई, ये सारे बच्चों को क्लियर है? तो अब जरा नींद खोल के सुनना भाई साहब, जरा नींद खोल के सुनना। फॉर एग्जाम्पल, अच्छे से सुनना भैया। For example, where an employee has 100 days of earned leave which is entitled to unlimited carry forward, but the rules of the enterprise allows him to encash utilize only 30 days during the next 12 months. अब मुझे एक बात बताओ, रिस्ट्रिक्शन क्या है कि भैया तुझे साल के 100 दिन मिलेंगे, बट प्रॉब्लम यह है कि तुझे खाली वहां पर इनकैश करना है अगले 12 महीने में 30 दिन, बस 30 दिन के ऊपर नहीं कर सकता। तो ये जो बेनिफिट होगा ये ऑटोमेटिकली क्या होगा, ये 12 महीने के आगे एक्सटेंड करेगा, क्योंकि मैं अगले 12 महीने में कितना यूज कर सकता हूं सिर्फ, मतलब तुझे मैं 100 दिन दे रहा हूं छुट्टी के, बट तुझे अगले 12 महीने में कितने मिलने हैं सिर्फ 30 दिन। अब तू आगे कैरी फॉरवर्ड जो बाकी करेगा 30 दिन के बाद ही करेगा भाई, ठीक है। In some situation when there is no restriction, but the absence is not expected to wholly occur in the next 12 months. The benefit should be considered as long term. So मेरा कहने का मतलब ये हो गया कि जो लीव वाला एब्सेंसी वाला बेनिफिट होता है वो हर बार शॉर्ट टर्म नहीं होता। अब बात को समझो, इसमें एक्सेप्शनल सिचुएशन में वो लॉन्ग टर्म भी हो सकता है। इज दिस क्लियर एवरीवन? जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर एम्प्लॉय के पास 400 डेज है कैरी फॉरवर्ड अर्न लीव के और पास्ट पैटर्न इंडिकेट करता है कि employees are unlikely to avail in cash entire carry forward during next 12 months, the benefit would not be short term. Is this clear? मतलब एक पैटर्न क्या है कि हमने एम्प्लॉय को बोल दिया कि भैया तू कैरी फॉरवर्ड अगर अगले 12 महीने में करना चाहता है तो मैक्सिमम 30 डेज कर सकता है। जैसे मैंने आपको 15 दिन का एग्जाम्पल दिया, तो एक, एक फिक्स पैटर्न हो गया तुम्हारा। तो तुम लोग को ऑब्वियसली पता है कि तुम लोग को बाकी लीव को कब जाके यूटिलाइज करना है, उसके भी अगले 12 महीने। तो जब 12 महीने से बियॉन्ड चला गया तो वो तुम्हारा ऑटोमेटिकली क्या हो गया बच्चा, long term benefit. Is this clear बेटा? ये रिस्ट्रिक्शन वाला फंडा समझ में आ गया। सो मैं कहने की कोशिश क्या कर रहा हूं कि हमेशा अगर हम एक रट्टा मार के बैठ जाएं कि भैया जो हमारी जो लीव वाला होता है शॉर्ट टर्म एब्सेंसीज लीव, वो हमेशा शॉर्ट टर्म बेनिफिट होगा, इट इज नॉट नेसेसरी। कई बार क्या पंगा पड़ता है कि आप वहां पर रिस्ट्रिक्शन डाल देते हो, रिस्ट्रिक्शन आने की वजह से वो कई बार क्या बन जाता है, लॉन्ग टर्म। बच्चों ये रूल समझ में आ गया है, गुड है। अब एक काम करें, एक इलस्ट्रेशन 5 पढ़े। इलस्ट्रेशन 5 क्या बोलता है भाई कि in case an enterprise allows unutilised employee benefits, for example medical care, leave, travel etcetera to be carried forward, whether it is required to recognise the provision in respect of carry forward benefits. मतलब हम लोग को बोला है कि भैया जो भी लीव ट्रैवल है या मान लीजिए मेडिकल केयर है, हम उसको कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं। अब बताओ क्या मैं इन कैरी फॉरवर्ड की प्रोविजन बना सकता हूं? अगर तुम्हें याद होगा हमने बात करी थी कि भैया अगर एक्यूमुलेटिंग है तो उसकी हम प्रोविजन बना सकते हैं, याद आया? तो याद करना है। तो क्या हम उसकी प्रोविजन को आगे लेके जा सकते हैं? यस। क्या हम लोग उसको प्रोविजन को आगे बना सकते हैं? यस। तो क्या हम लोग प्रोविजन को अपनी किताब में, अपनी बुक्स में कॉस्ट ऑफ सर्विस की तरह रिकॉर्ड करेंगे? यस। तो क्या हम लोग उसको अपना एक लायबिलिटी की तरह ट्रीट कर सकते हैं उस प्रोविजन को? यस। Is this clear? I can't hear. पक्का? देखो भाई अभी हम लोगों ने क्या-क्या सीख लिया, सुनो अच्छे से मेरी बात सुनो।
नींद खोल के सुनना है भाई। हमने बेटा क्या क्या सीख लिया? हमने बच्चा अगर देखोगे तो one introduction done, factors done, types में हमने शॉर्ट टर्म के बारे में सीखा है, राइट? शॉर्ट टर्म डिटेल में सीख लिया सारा अच्छे से। फिर हमने इंडिकेटर्स के बारे में सीख लिया, शॉर्ट टर्म के हमने सारे पार्ट्स कर लिए। अब हमारे पास क्या आता है? पोस्ट एम्प्लॉयमेंट बेनिफिट्स। अब बच्चों तुम्हें मैं समझाने जा रहा हूं पोस्ट एम्प्लॉयमेंट बेनिफिट्स क्या होते हैं। देखिए बेसिकली क्या होता है, जो पोस्ट एम्प्लॉयमेंट बेनिफिट्स होते हैं ये सिर्फ दो प्रकार के होते हैं। जैसे मैंने आपको बताया, एक होता है डीसीपी और एक होता है डीबीपी, राइट? तो तुम लोग को वैसे मैंने इसका ऑलरेडी एग्जाम्पल दे चुका हूं, ये तुम लोग को सारा भी क्लियर है बेटा कि दोबारा से बोलूं? डीसीपी क्या होता है बेटा? डीसीपी क्या था कि जिसमें आपका सारा रिस्क किसका होता है? एम्प्लॉई का। याद आया? एम्प्लॉयर बोलेगा एक फिक्स्ड अमाउंट डाल दूंगा, उसके बाद बाकी सारा रिस्क तेरा। डीबीपी क्या है? सारा रिस्क किसका होता है? एम्प्लॉयर का। एम्प्लॉयर ने गारंटी दे दी भैया तेरे को इतना पैसा दूंगा तो वो देना ही पड़ेगा। बच्चों ये क्लियर है? तो याद रखना डीसीपी में सिंपल आपके पास कोई ज्यादा कैलकुलेशन नहीं होती क्योंकि इसमें रिस्क हमारा नहीं होता, बट डीबीपी का अगर कोई क्वेश्चन आ जाएगा तो उसमें एक्चुरियल कैलकुलेशन होगी, तो उसमें आपको प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर्स लगाने पड़ते हैं। Is this clear? Good, इसको अच्छे से पढ़ लेना है। अच्छा, अब सवाल उठता है, ये रीड कर लेना सिर्फ। सवाल उठता है भाई कि क्या ग्रेचुटी स्कीम डीबीपी आती है कि डीसीपी आती है? प्रॉब्लम यह है ग्रेचुटी, ठीक है। अब ग्रेचुटी जो होता है वो डीबीपी में आएगा कि डीसीपी में आएगा? देखिए फॉर एग्जांपल अगर मैं आपसे बात करता हूं, कहता है एन एंटरप्राइज में pay insurance premium to fund a post employment benefit plan. The enterprise should treat such plan as defined contribution plan unless the enterprise will have an obligation to either pay the employee benefits directly when they fall due and pay further amounts if the insurer does not pay all the future employee benefits related to employee serviced in the current period and prior periods. Sir ये क्या कहने का मतलब है भाई इस लाइन का? देखो सिंपल सी बात करें, ग्रेचुटी हो जाए, कोई भी इंश्योरेंस बेनिफिट हो जाए, याद रखिएगा वो आमतौर पे सारे के सारे बोलते हैं वो डीसीपी होते हैं। डीसीपी मतलब जैसे फॉर एग्जांपल ग्रेचुटी का फंड होता है, गवर्नमेंट कहती है ग्रेचुटी का फंड बना लो या इंश्योरेंस का फंड बना लो, तुम एक इंश्योरेंस कंपनी को पैसा जमा कराना शुरू कर देते हो। अब इंप्लॉई को कल को कुछ हो गया तो इंप्लॉई पैसा किससे लेगा? इंश्योरेंस कंपनी से। बात को समझो, नॉर्मली ये सारे प्लान कौन से होते हैं? डीसीपी होते हैं। क्यों? फॉर एग्जाम्पल मैंने इंप्लॉई को बोला भैया तेरी एलआईसी पे मैंने इंश्योरेंस करा दी, ये रहा इंप्लॉई, मैंने इसको बोला तेरी मैंने एलआईसी में इंश्योरेंस करा दी, ये रहा एम्प्लॉयर, अब मैं तेरे नाम का कंट्रीब्यूशन यहां पर हर साल जमा कराता जा रहा हूं। कल को भगवान ना करे इसका कोई एक्सीडेंट हो गया, इसको कुछ नुकसान हो गया, तो कंपनसेशन का जिम्मेदार कौन है? एलआईसी वाला, मैं नहीं हूं। तो जनरली ये सारे प्लान कौन से होते हैं? डीसीपी। अब अगर मान लीजिए यहां पर कंडीशन क्या लग गई कि एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को बोला भैया अगर कल को तेरा एक्सीडेंट हो गया ना, तेरे को मैं 10 लाख रुपए पक्के दूंगा, इंश्योरेंस कंपनी तेरे को पैसे दे रही है, उसके अगर पैसे पूरे नहीं हुए तो तेरे को कम से कम पूरे 10 लाख की गारंटी मेरी तरफ से। अब यहां पर क्या है, इंश्योरेंस कंपनी ने सिर्फ 8 लाख रुपए दिए उसकी एक्सीडेंट पे, तो बाकी 2 लाख रुपए किसको देना पड़ेगा? एम्प्लॉयर को। तो ये अब कौन सा प्लान हो गया? बच्चों बात समझ में आ रही है? तो यही मैं आपको कहने की कोशिश कर रहा हूं। कहता है ये वैसे डीसीपी वाले प्लान होते हैं, बट अगर सपोज कर लो हम लोग उसको वादा करते कि तेरे को फर्दर अमाउंट देंगे अगर तुझे इंश्योरर पूरा पैसा नहीं देगा तो हम देंगे, तो अगर ऐसी कंडीशन लग जाती है तो वो प्लान कौन सा बन जाता है? डीबीपी। अदरवाइज नॉर्मल सारे ग्रेचुटी इंश्योरेंस के प्लान कौन से होते हैं? डीसीपी। इज दिस क्लियर? जोर से बोलो, शाबाश, वेरी गुड। चलो भाई मेरे हिसाब से ना मुझे अब यहां पे समाप्त कर देना चाहिए, ठीक है। इसके बाद अगर आगे लेकर गया तो तुम्हारे जो मन में सारी जो भड़ास है वो तुम्हारे मुंह पे आ जाएगी और वो फिर अच्छा नहीं लगेगा, नहीं, राइट भाई साहब। अभी इसके बारे में एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट, हमारी कल क्लास होगी इसको लेकर, ठीक है। और आपको बता देता हूं कल मैं इसका प्रैक्टिकल पोर्शन सारा खत्म कराऊंगा। कल मैं इसका लाइक वहां पर आपका थोड़ा सा थ्योरी पार्ट है, अकाउंटिंग ट्रीटमेंट है, मैं वो भी खत्म करा दूंगा सारा का सारा, ठीक है। और क्योंकि थोड़ा सा पार्ट है जल्दी खत्म हो जाएगा, तो कल मैं आपको अगले एएस का थोड़ा सा इंट्रो भी दूंगा। इज दिस क्लियर? और कल की क्लास का आपका इंपॉर्टेंट पार्ट रहेगा।